श्री गणेशाय नमः। शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकांतं कमलनयनं योगिहृदयानिगम्यं वंदे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। प्रहलाद नारद पराशर पुंडरीक व्यासाम्बरीश शुक शौनक भीष्म दालभ्यान रुक्मांगदार्जुन वशिष्ठ विभीषण आदीन पुण्यानिमान परम भागवतान स्मरामि। शुरू करते हैं श्री भक्तमाल में। इकसठवां छप्पा पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग श्री पीपा जी के बारे में पढ़ेंगे। ये बहुत ही विशेष चरित्र होगा और इसमें बहुत अधिक दिया हुआ है और हम उसको पूरा पढ़ेंगे और अच्छे से समझते हुए पढ़ेंगे। आप इसको बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। जैसे कबीरदास जी का, रैदास जी का और विशेष चरित्र जो है मीरा जी का, इन सब के बड़े बड़े दिए हुए हैं, वैसे ही पीपा जी का भी बहुत अधिक दिया हुआ है, क्योंकि ये बहुत विशेष भी है। शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग छप्पे पढ़ेंगे और उसका भावार्थ पढ़ेंगे जो Nabhadaas ji का है। उसके बाद हम लोग प्रियादास जी के कवित पढ़ेंगे। पीपा प्रताप जग वासना नाहर को उपदेश दियो, प्रथम भाव भवानी भक्त मुक्ति मांगन को धायो। सत्य कहियो तिहि शक्ति सुदृढ़ हरि शरण बतायो, श्री रामानंद पद पाई भयो अति भक्ति की सीवा। गुण असंख्य निर्मोल संत धरी राखत ग्रीवा। परसी प्रणाली सरस भई सकल विश्व मंगल कियो, पीपा प्रताप जगवासना नाहर को उपदेश दियो। इसका अर्थ पढ़ते हैं, लिखा है भक्तवर श्री पीपा प्रताप जी का प्रताप संपूर्ण जगत के लिए घृत के समान शक्तिप्रद और हितकारी है। आपके मन में संसार की वासनाएं कदापि ना थीं। मायामय जग में आपका निवास नहीं था। आप दिव्य जगत के जीव थे। लिखा है आप दिव्य जगत के जीव थे, माया के लिए थे ही नहीं, मतलब पहले से ही वह भगवत प्राप्त संत थे। हम लोग के लिए, हम लोग पे कृपा करने के लिए उद्धार हुआ था इनका। आगे पढ़ते हैं, लिखा है आपके दिव्य प्रभाव की गंध से आज भी जगत सुवासित है। पहले आप भवानी देवी के भक्त थे, पहले देवी के भक्त थे। मुक्ति मांगने के लिए आपने देवी का ध्यान किया। देवी ने प्रत्यक्ष दर्शन देकर सत्य बात कही कि मुक्ति देने की शक्ति मुझमें नहीं है, वह शक्ति तो भगवान में है। उनकी शरण में जाना ही सुदृढ़ साधन है। यही वेद शास्त्र और संतों ने बताया है। देवी जी के उपदेश अनुसार आचार्य श्री रामानंदाचार्य जी के चरण कमलों का आश्रय पाकर श्री पीपा जी अति भक्ति की अंतिम सीमा हुए।
गुरु कृपा एवं अति भक्ति के प्रभाव से आप में असंख्य अमूल सद्गुण थे। उन्हें संतों ने अपने कंठ का हार बना रखा है, अर्थात सदा गाते रहते हैं, एवं असंख्य अमूल्य संतों के गुण गणों को आप अपने कंठ में धारण किए रहते थे। भक्त भक्ति भगवंत और गुरुदेव की आपने ऐसी आराधना की कि उसका स्पर्श करके, अर्थात देख सुन और समझ करके संपूर्ण वैष्णवों की आराधना प्रणाली अत्यंत सरस हो गई। आपने अपने प्रभाव से संपूर्ण संसार का कल्याण किया। इसका प्रमाण यह है कि सूंघ कर मानव को मारने खाने वाले परम हिंसक सिंह को उपदेश दिया, अपना शिष्य बनाया और उसे अहिंसक विनीत बनाकर उसका कल्याण किया। अब हम लोग शुरू करेंगे इनका अधिक चरित्र जो प्रियादास जी ने बताया है। गागरौन गढ़ बड़ पीपा नाम राजा भयो, लयो पन देवी सेवा रंग चढ़ियो भारी। गागरो नड़ गागरो नगर नामक एक विशाल किला एवं नगर है। वहाँ पीपा नामक एक राजा हुए। वे देवी के भक्त थे। उन्होंने देवी की सेवा पूजा करने की प्रतिज्ञा कर ली थी। उनके ऊपर देवी की भक्ति का पक्का रंग चढ़ गया था। तो लिखा है कि इन देवी का पक्का रंग चढ़ गया था और ये देवी के भक्त थे। ठीक है। आए पुर साधु सीधो, दियो जोई सोई लियो, कियो मन मांझ प्रभु बुद्धि फेरी डारिए। एक बार उस नगर में साधुओं की जमात आई। राजा ने जमात का स्वागत करके कहा, देवी जी को चालीस मन अन्न का भोग लगता है। सभी लोग प्रसाद लेते हैं, आप लोग भी देवी जी का प्रसाद ग्रहण कीजिए। साधुओं ने कहा, हमारे साथ श्री ठाकुर जी हैं, उन्हीं को भोग लगाकर प्रसाद लेते हैं, दूसरे देवी देवताओं का नहीं। तब राजा ने उन्हें सीधा सामान दिया, जो कुछ दिया साधुओं ने उसे ही सादर स्वीकार कर लिया और अधिक लेने की इच्छा नहीं की। साधुओं ने रसोई करके भगवान का भोग लगाया और मन ही मन प्रार्थना की, हे प्रभु, इस राजा की बुद्धि को बदल दीजिए, इसे अपना भक्त बना लीजिए। सोयो निशी रोयो देखी, सुपनो बेहाल अति, प्रेत विकराल देह धरी के पछारिए। रात को जब राजा महल में सोया तो उसने एक बड़ा भयानक स्वप्न देखा कि एक विकराल देहधारी देवी को बलि देने वाले जीव प्रेत ने मुझे पटक दिया है। वह भयभीत होकर रोने लगा। जागते ही राजा ने स्वप्न की घटना पर विचार किया, तब उसे वैराग्य हुआ। अब न सुहाए कछु, वहु पाए परी गई, नई रीति भई वाही, भक्ति लागी प्यारी है। अब उसे संसार में कुछ भी अच्छा नहीं लगने लगा। राजा का ये भाव देखकर देवी उसके पैरों में पड़ गई। अब राजा के सोचने विचारने की रीति दूसरी हो गई। उसे भगवान की भक्ति विशेष प्रिय लगने लगी।
गागरौनगढ़, इसके लिए लिखा है ये राजस्थान में कोटा बूंदी के निकट है। श्री पीपा जी के पिता का नाम श्री कड़वा राव क्रोध सिंह चौहान था। संत बप्पा नाम से भी प्रसिद्ध थे। श्री पीपा जी का प्रादुर्भाव विक्रम संवत 1417 चैत्र पूर्णिमा बुधवार को धन लग्न एवं पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में हुआ। आप श्री मनु जी के अवतार थे। श्री पीपा जी का पूर्व का नाम राव बप्पा था। भक्ति लागी प्यारी है। इसके लिखा है, देवी देवता संसार सुख, स्वर्ग सुख दे सकते हैं, लेकिन मुक्ति, मोक्ष एवं भक्ति नहीं दे सकते हैं। नारद पुराण में ये मंत्र लिखा है, उसका अर्थ है, हे राजन, स्वभाव से ही परतंत्र हम देवी देवता मोक्ष देने में समर्थ नहीं हैं। एकमात्र स्वतंत्र तो समस्त प्राणियों के आत्मस्वरूप परमात्मा श्री लक्ष्मीपति हैं। मुचुकुंद के प्रति देवताओं के वाक्य थे ये। जब देवताओं, देवता, मुचुकुंद आपको तो मालूम ही होगा कौन है जिन्होंने देवता की, देवताओं की सहायता की थी। फिर देवताओं ने कहा था कि मुझे नींद का वरदान दे दो, तो वो सो रहे थे। फिर जब कालियावन आया था तब मुचुकुंद ने अपनी नेत्र खोले थे और उसके नेत्र से कालियावन जो है वो भस्म हो गया था। तब भगवान ने मुचुकुंद जी को दर्शन दिया था और वही मुचुकुंद जो है वही नरसिंह मेहता के रूप में आए थे। उनका चरित्र भी हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ पे एक भागवत का श्लोक दिया है, दशम स्कंद के बयालीसवें अध्याय का बीसवां श्लोक है। हे राजन, आपका कल्याण हो, आपकी जो इच्छा हो हमसे मांग लीजिए, हम कैवल्य मोक्ष के अतिरिक्त आपको सब कुछ दे सकते हैं। ये देवताओं ने कहा था, क्योंकि कैवल्य मोक्ष देने की सामर्थ्य तो केवल अविनाशी भगवान विष्णु में ही है। शक्ति की उपासना व्यर्थ नहीं होती, कारण कि शक्ति ने भक्ति मार्ग का निर्देश तो कर ही दिया, देवी भी भक्ति के आगे नतमस्तक हो गई। पूछ्यो हरि पाइबे को मग जब देवी कही, सही रामानंद गुरु करी प्रभु पाइए। विरक्त भाव में अनुरक्त होकर राजा ने जब माया से मुक्ति एवं भगवत प्राप्ति का मार्ग पूछा, तब देवी जी ने सही बात कही कि काशी में विराजमान श्री स्वामी रामानंद जी को रामानंद जी को अपना गुरु बनाओ और उनके बताए हुए मार्ग पर चलकर भगवान को प्राप्त करो। देवी जी की आज्ञा पाकर राजा ने काशी को प्रस्थान किया। तो जो देवी जी थी उन्होंने कृपा करी, उन्होंने भी एक मार्ग बताया, तभी उनकी कृपा से भी पीपा जी को अब भगवान की भक्ति प्राप्त होगी।
आगे पढ़ते हैं, लोग जाने बोरो भयो, गयो यह काशीपुरी फुरी, मति अति आए जहाँ हरि गाइए। उच्च स्वर से भगवान नाम रटने पर एवं सब काम काज त्याग कर सहसा चल देने से लोगों ने समझा कि राजा पागल हो गया है। गुरुदर्शन की उत्कंठा से राजा की बुद्धि विकसित हो गई। श्री पीपा जी उस आश्रम में आए जहाँ निरंतर भगवान के नाम गुणों का गान होता रहता है। द्वार में ना जान देत, आज्ञा ईश लेत कही, राजा, राज सोना हेत सुनी, सब ही लुटाइए। श्री स्वामी जी के दर्शनों की इच्छा से राजा ने जब श्री मठ में प्रवेश करना चाहा तो द्वारपालों ने उन्हें रोक दिया, अंदर नहीं जाने दिया। उन्होंने कहा कि आचार्य श्री की आज्ञा के बिना कोई भी भीतर नहीं जा सकता है। ठहरो, हम पूछ कर आवें, अपना परिचय दें। इन्होंने कहा कि हम गाग रौनगढ़ के राजा हैं। यह आसक्ति की परीक्षा के लिए द्वारपालों से श्री स्वामी जी ने कहा कि हम लोग तो विरक्त हैं, राजाओं से हमें क्या प्रयोजन है। ये सुनकर पीपा जी ने राजा शाही वेश का त्याग करके फिर शरणागति की प्रार्थना कहला भेजी। पहले तो कहा था कि मैं राजा हूँ, ठीक है, उनसे पूछ के आओ, लेकिन जब स्वामी जी ने कहा कि राजाओं से हमें क्या प्रयोजन, हम तो विरक्त लोग हैं, तब उन्होंने अपना राजा वेश त्याग दिया। ये एक परीक्षा थी, एक, एक टेस्ट था ये उनका भी कि वो किस भाव से मिलने आए हैं। तो उन्होंने फिर अपना राजा का जो वेश था वह त्याग दिया और शरणागति की प्रार्थना कहला भेजी। कहियो कुआँ गिरो चले गिरन प्रसन्न ही जिए, सुख पायो ल्याए दरस दिखाइए। देह आसक्ति का निराकरण करने के लिए श्री स्वामी जी ने आदेश दिया, कुएँ में गिर पड़ो। कुएँ में गिर पड़ो, ये क्या है? ये एक परीक्षा है कि वह पूरे शरणागत है कि नहीं, पूरे निर्भर है कि नहीं। शरणागति का एक, एक शब्द में अगर अर्थ बताऊं तो क्या है? निर्भर रहना, पूरे, पूरा आत्मसमर्पण और शत प्रतिशत निर्भर रहना, वह शरणागति है, ठीक है। तो स्वामी जी ने कहा कुएं में गिर पड़ो, इससे पता चल जाएगा कि वह बिल्कुल शत प्रतिशत जो है वह शरणागत और निर्भर है कि नहीं। तो उन्होंने लिखा, आज्ञा सुनते ही मन में अत्यंत प्रसन्न होकर पीपा कुएं में गिरने चले, परंतु श्री स्वामी जी के सेवकों ने पकड़ लिया। इनकी दृढ़ निष्ठा देखकर श्री स्वामी जी बड़े प्रसन्न हुए और इन्हें बुलाकर दर्शन दिया। इससे पता चल गया कि वह शत प्रतिशत जो है वह शरणागत है। ठीक है, आगे लिखा है श्री पीपा जी को नव जीवन प्राप्त हुआ। ठीक है, और हमने इस, इस कथा से भी समझा कि राजा के ऊपर देवी की कृपा तो थी ही, और साथ साथ जो संत आए थे उन्होंने भी कृपा करी, इसीलिए फिर वह रामानंदाचार्य जी से मिल सके।
संत से। ठीक है, आगे पढ़ते हैं, लिखा है, गुरु करी प्रभु पाइए। इसके लिए एक मंत्र दिया हुआ है, उसको हम पढ़ते हैं, उसका अर्थ क्या है? हे वामेरु, दीक्षाहीन प्राणी के किए कराए सर्वकर्म व्यर्थ चले जाते हैं। जो दीक्षाहीन होता है, उसके सभी कर्म जो हैं, वह व्यर्थ चले जाते हैं। वह चाहे कितना ही श्रेष्ठ मनुष्य क्यों ना हो, यदि दीक्षा रहित है तो उसे अंत में पशु योनि प्राप्त होती है। आगे लिखा है, बिना वैष्णवी दीक्षा लिए, बिना श्री गुरु कृपा प्राप्त किए, बिना श्री वैष्णव धर्म का आचरण किए, कोई कैसे भगवत भक्त हो सकता है? अर्थात नहीं। आचार्य, आगे पढ़ते हैं, अगला छपे, अगला कवित। तो लिखा है, किए शिष्य कृपा करी, धरी हरि भक्ति हृदय, कही जब जावो ग्रह, सेवा साधु कीजिए। आचार्य श्री स्वामी रामानंदाचार्य जी ने भक्त पीपा को मंत्र दीक्षा देकर अपना शिष्य बनाया और इनके ऊपर विशेष कृपा की। गुरुदेव के अनुग्रह से श्री पीपा जी ने भगवत भक्ति को दृढ़तापूर्वक अपने हृदय में धारण किया। श्री स्वामी जी ने इन्हें आज्ञा दी कि अब तुम अपनी राजधानी गागरौन गढ़ को जाओ और वहीं घर में रहकर साधु संतों की सेवा करो। बित्ते बरस जब सरस टहल, जानी संत सुखमानी आवे, घर मधी लीजिए। श्री पीपा जी ने, श्री पीपा जी घर जाना पसंद नहीं करेंगे, अतः स्वामी जी ने फिर कहा, एक वर्ष बीतने पर जब हम तुम्हारी सेवा को सरस जानेंगे और ये देख लेंगे कि तुम संतों की सेवा में सुख मानते हो और तुम्हारी सेवा से सुखी होकर संत तुम्हारे यहाँ से विदा होते हैं, तब हम तुम्हारे घर को आवेंगे। आए आज्ञा पाए धाम, कीन्ही अभिराम रीति, प्रीति को ना पारावार चीठी लिखी दीजिए, वहीं हमारा दर्शन करना। तो स्वामी जी ने कह दिया कि तुम संतों की सेवा करो और जब एक एक साल हो जाएगा ना, तब हम तुम्हारे पास आएंगे, तब आएंगे जब तुम देख लेंगे कि तुम संतों की सेवा अच्छे से करते हो। ठीक है, स्वामी जी की ऐसी आज्ञा पाकर श्री पीपा जी घर को लौट आए और बड़ी सुंदर रीति से संत सेवा करने लगे। साधुओं में आपका अपार प्रेम था। जब वर्ष पूरा होने लगा तब आपने गुरुदेव भगवान को एक पत्र में लिख कर भेजा कि हूजिए कृपाल वही बात प्रतिपाल करो, चले जुग बीस जन संग मति लीजिए। क्या लिखा? दास पर आप कृपा कीजिए, अपने वचनों का पालन कीजिए। पत्र पाकर श्री स्वामी जी अपने प्रिय चालीस भक्तों को साथ लेकर गागरौन गढ़ को चले। श्री पीपा जी की दृढ़ निष्ठा से श्री स्वामी जी अत्यंत प्रसन्न हुए। लिखा है, चीठी लिखी दीजिए, चिट्ठी में क्या लिखा था, ये लिखा है, जयति जय गुरुवर श्री हरि रूप, चरण कमल में कोटि दंडवत यतिपति वैष्णव भूप, बिनु दर्शन अब कैसे उबरे परे भवन भवकूप, निज परिकर संग वेगी पधारो, टारो त्रय विधि धूप। पीपा पतित नरपति की आशा, पूर्वो सुखद स्वरूप, अब कृपाल प्रतिपाल करो निज दर्शन देहु अनूप। अगला कवित पढ़ते हैं, उसमें लिखा है, कबीर रैदास आदि दास सब संगलिए आए, पुर पास पीपा पालकी ले आयो है। आचार्य श्री रामानंद जी महाराज, कबीरदास जी, रैदास जी आदि चालीस अपने शिष्य सेवकों को साथ लेकर गागरौन गढ़ के निकट पहुंचे। श्री गुरुदेव के शुभ आगमन का समाचार पाते ही पीपा जी पालकी लेकर आए। करी साष्टांग न्यारी न्यारी, बिने साधुन को धन को लुटाए सो समाज पधरायो है। अपने आपने स्तुति करके गुरुदेव को तथा सभी साधुओं को अलग अलग दंडवत प्रणाम किया। उत्साहपूर्वक बहुत सा धन मुहरे न्योछावर करके लुटा करके समस्त समाज को अपने राज भवन में पधराया। जैसी कीन्ही सेवा बहु मेवा नाना राग भोग, बानी के ना जोग भाग कापे जात गायो है। श्री पीपा जी ने उस समाज की जैसी सेवा की, नाना प्रकार के मेवा पकवानों के जैसे भोग राग अर्पण किए, उसका वर्णन करना सरस्वती जी के भी वश की बात नहीं है। गुरुदेव के भगवान एवं दिव्य संत सिद्ध संत समाज की सेवा का जो शुभ अवसर मिला, इनके इस भाग्य का वर्णन कौन कर सकता है। जानी भक्ति रीति घर रहो के अतीत होहु, करी के प्रतीति गुरु पग लगी धायो है। श्री स्वामी जी ने पीपा जी की भक्त भगवंत में दृढ़ भक्ति तथा सेवा की सुंदर रीति देखकर उनसे कहा, तुम्हारी इच्छा हो तो घर पर रहकर सेवा करो अथवा विरक्त होकर भजन करो, दोनों ही तुम्हारे लिए समान हैं। श्री गुरुदेव में तथा उनकी आज्ञा में विश्वास करके उनके श्री चरणों में पड़कर पीपा जी ने प्रार्थना की कि अपने चरणों में ही रखिए। श्री पीपा जी गुरुदेव के साथ चलने को तैयार हो गए। श्री पीपा जी अपने भाई कल्याण राव के पुत्र भोज राव को विक्रम संवत में राज देकर श्री स्वामी जी के साथ चल दिए।
चौदह सौ चौवन में उन्होंने अपने बड़े भाई के पुत्र को राज्य दिया और वह श्री रामानंदाचार्य जी के साथ चल दिए। लागी संग रानी दस, दोए कही मानी नहीं, कष्ट को बतावे डर पावे मन लावही। श्री पीपा जी जब घर छोड़कर श्री स्वामी जी के साथ चलने को तैयार हुए, तब उनकी सभी बीसों रानियां भी उनके साथ चलने के लिए तैयार हो गईं। ठीक है, क्योंकि वो राजा थे, उनके पास बीस रानियां थीं और वह भी उनके साथ चलने के लिए तैयार हो गई। श्री पीपा जी ने उन्हें बहुत समझाया कि वन में अनेक कष्ट उठाने पड़ते हैं, उन्हें अन, अनेक प्रकार से डराया, धमकाया भी, परंतु उन्होंने इनकी एक ना मानी। काम रीन फारी मधी मेखला, पहिरी लेवो देवो, डारी आभरण जोपे नहीं भावही। साथ ही चलने की इच्छा करने लगी। तब पीपा जी ने कहा, यदि तुम सबको मेरे साथ ही चलना है, यहाँ रहना अच्छा नहीं लगता है, तो कमरी को फाड़ कर उसकी अल्फी पहन लो और मूल्यवान वस्त्र तथा सभी गहने उतार कर फेंक दो। काहू पे ना होए दियो, रोए भोए भक्ति आई, छोटी नाम सीता डरे, छोटी नाम सीता गरे, डारी ना लजा वही। साधु वेश धारण करके चलो, ऐसा त्याग वह नहीं कर सकी, सभी रोने लगी। परंतु उनमें से जो सबसे छोटी रानी सीता सहचरी जी सुलंखड़ी पद्मावती थी, वह इसके लिए तैयार हो गई। उन्होंने अल्फी गले में डाल ली, सभी आभूषण उतार दिए। साधु वेश धारण करने में उन्हें लज्जा नहीं आई। जो सबसे उनकी छोटी पत्नी थी। यहू दूर डारो करो, तन को उघारो कियो, दया रामानंद हियो, पीपा ना सुहावही। तब राजा ने दूसरी आज्ञा दी कि अधोवस्त्र मात्र रखो, इस अल्फी को भी उतार कर फेंक दो। सुनते ही सीता सहचरी अल्फी उतार कर फेंकने लगी। ये देखकर श्री स्वामी जी को दया आ गई। उन्होंने श्री पीपा जी से आज्ञा दी कि इनको साथ में ही रखो, परंतु श्री पीपा जी को रानी साथ में रखना अच्छा नहीं लगता था। जो पे या पे कृपा करी, दीजे काहू संग करी, मेरे नहीं रंग या में कही बार बार है। श्री स्वामी जी के अधिक आग्रह करने पर श्री पीपा जी ने उनसे बार बार यह प्रार्थना की कि मेरा इस सीता सहचरी में बिल्कुल प्रेम नहीं है, इसे मैं अपने साथ नहीं ले जाना चाहता हूँ। यदि आपने इस पर कृपा ही की है तो किसी दूसरे के साथ इसे कर दीजिए। उन्होंने ऐसे कह दिया। सोह को दिवाए दई, लई तब कर धरी, चले ढरी विप्र एक छोड़े ना विचार है। फिर जब गुरुदेव ने शपथ दिलाई, सती स्त्री का त्याग उचित नहीं है, तब श्री पीपा जी ने सीता सहचरी का हाथ पकड़ लिया और उन्हें अपने साथ ले चलने के लिए तैयार हो गए। राजा को रोकने के लिए रानियों ने एक ब्राह्मण को बहुत सा धन देकर उसे प्रेरित किया। लोभ से उसने कहा कि मैं राजा को कदापि ना जाने दूंगा। श्री पीपा जी के समझाने पर भी उसने अपना हठ नहीं छोड़ा।
खायो विष जायो पुनि, फेरी के पठायो सब, आयो यो समाज द्वारावती सुख सार है। ये सब रुक, रुकने को नहीं तैयार हुए, तब उस ब्राह्मण ने विष खा लिया और मर गया। तब स्वामी जी ने उसे जीवित करके उसे और रानियों को लौटा दिया। इस प्रकार संपूर्ण सुखों का सार तत्व है, इसमें ऐसा वह समाज आनंददायिनी श्री द्वारकापुरी को पहुँचा। इसके बाद जो समाज था पूरा रामानंदाचार्य जी का, वह द्वारकापुरी को पहुँचा। जो ब्राह्मण विष खा के मर गया था, उसको जीवित कर दिया। रहे को दिन आ गया, मांगी इन रहीबे की, कूदे सिंधु मांझ चाह उपजी अपार है। कुछ दिनों तक सभी लोग वहाँ रहे। जब श्री स्वामी जी अपने शिष्य सेवकों को लेकर वहाँ से काशीपुरी को चले, तब श्री पीपा जी ने प्रार्थना करके कुछ दिन द्वारका में रहने की आज्ञा मांगी और आज्ञा पाकर वहीं रह गए। रहते रहते इन्हें भगवान के दिव्य द्वारकापुरी के दर्शनों की ऐसी उत्कट उत्कंठा हुई कि आप समुद्र में कूद पड़े। आए आगे लैन आप दिए हैं पठाए जन, देखी द्वारावती कृष्ण मिले बहु भाई के। सब पत्नी के श्री पीपा जी जब समुद्र में कूदे तो पहले उसी क्षण श्री कृष्ण ने अपने कुछ सेवकों को इन्हें लिवा लेने के लिए भेजा। वह इन्हें सादर लिवा लाए। महल से निकलकर भगवान भी इन्हें लेने आ गए। श्री पीपा जी ने दिव्य द्वारका का दर्शन किया। भगवान श्री कृष्ण बड़े प्रेम से मिले। भगवान कृष्ण के दर्शन किए उन्होंने। भगवान ने अपने सेवक भेजे और भगवान स्वयं भी मिले। महल महल मांझ में चहल, पहल लखी रहे दिन, सात सुख सके कौन गाय के। भक्त भगवंत भाव विभोर होकर मिले और फिर सीता सहचरी समेत श्री पीपा जी सानंद सात दिन तक वहाँ रहे। लिखा है सात दिन तक वह समुद्र के भीतर द्वारका में रहे भगवान कृष्ण के साथ। वहाँ इन्होंने सोलह हजार एक सौ आठ महलों की चहल पहल देखी। इन्हें वहाँ जिस परमानंद का अनुभव हुआ उसे कौन कह सकता है। सात दिन बाद भगवान श्री कृष्ण ने इन लोगों की इस दिव्य द्वारका से उस द्वारका को जाने की आज्ञा दी। आज्ञा देई जाइबे की जाइबो ना चाहे दिए, पिए वह रूप देखो मोही को जु जाई के। परंतु ये वहाँ से जाना नहीं चाहते थे। तब श्री श्याम सुंदर ने बड़े प्रेम से कहा, मेरे जिस रूप के दर्शन तुमने किए हैं उसी में मन को दिए हुए तथा उसी रूप माधुरी का पान किए हुए वहाँ जाकर भी उसे ही देखो। देखते रहोगे अतः विरह व्यथा न व्यापेगी। भक्त बूढ़ी गयो यह बड़ोई कलंक भयो, मेटो तम अंक संक गही अकुलाई के।
यदि तुम लोग नहीं जाओगे तो संसार में भक्त और ऐसे भक्त डूब गए, यह जो कलंक लग गया है कैसे मिटेगा? आप यहाँ से जाइए और लोगों की शंका, कलंक तथा अज्ञान को मिटाइए। अन्यथा मैं स्वयं यहाँ से आप लोगों को भेजना नहीं चाहता था। इसके पश्चात भगवान के द्वारा दी गई शंख चक्र की छाप को तथा विरह व्यथा से व्याकुल आपने भगवान की आज्ञा स्वीकार की। तो भगवान ने आज्ञा जाने के लिए कहा उनसे तो वो जाना नहीं चाहते थे, लेकिन भगवान ने कहा कि अगर तुम नहीं जाओगे ना तो लोग सोचेंगे कि जो भक्त हैं वह समुद्र में डूब गए। और ये मानेगा कौन फिर इस बात को कि आप जो हैं वह भगवान स्वयं कृष्ण से मिल, मिलकर आए हैं। और लोग झूठ समझ लेंगे सब भक्तों की बातों को। इसलिए भगवान ने कहा कि आप जाओ, मेरा भी मन नहीं है आपको रोकने का, ये लिखा है यहाँ पे। मैं स्वयं यहाँ से आप लोगों को भेजना नहीं चाहता था। इसलिए सबूत के लिए उन्होंने भगवान ने शंख चक्र और छाप को, शंख चक्र की छाप को भी उनके साथ भेजा। ठीक है। चले पहुँचाए को, प्रीति के अधीन आप, बिन जल मीन जैसे, ऐसे फिरी आए के। भगवान सदा भक्तों की भक्ति के अधीन है, अतः स्वयं आप भक्तवर श्री पीपा और सीता सहचरी को पहुँचाने के लिए चले। समुद्र के बाहर तक पहुंचाकर आप लौट आए। जैसे जल के बिना मछली व्याकुल हो जाती है, उसी प्रकार भक्त विरह से भगवान व्याकुल हो गए। लिखा है, भक्त विरह से भगवान व्याकुल हो गए। जैसे भक्त व्याकुल होता है ना, वैसे भगवान भी व्याकुल होते हैं। ऐसा हम लोगों ने उसमें भी पढ़ा था कि जो राम जी जो थे, जैसे शबरी भगवान से मिलने के लिए व्याकुल थी, वैसे राम जी जो थे, वह भी शबरी से मिलने के लिए व्याकुल थे। और वह पूछ पूछ के जा रहे थे कि शबरी का घर कहाँ है, शबरी का घर कहाँ है। वही बात यहाँ पे भी लिखी है कि भक्त विरह से भगवान व्याकुल हो गए। देखी नई बात गात, सूखे पट भीजे हिये, लिए पहचानी आनी, पग लपटाए हैं। सपत्नीक श्री पीपा जी जब समुद्र से निकलकर तट पर आए तो लोगों ने एक विचित्र बात देखी कि आप दोनों के वस्त्र सूखे हैं, परंतु हृदय प्रेम से सराबोर है अथवा हृदय पर के वस्त्र भीजे हैं। जिन लोगों ने समुद्र में कूदते हुए इन्हें देखा था, उन्होंने पहचान लिया और सभी लोग आकर आप लोगों, आप दोनों के पैरों में लिपट गए। दई ले के छाप पाप जगत के दूर करो, डरो कहूँ और कही सीता समझाए हैं। श्री पीपा जी ने भगवान की दी हुई शंख चक्र की छाप लोगों के शरीर पर लगाई और महत्व बताया। पुजारियों को छाप देकर कहा, आप सभी द्वारका आने वाले वालों को छाप देकर कृतार्थ करें, उनके पाप दूर करें, ये भगवान की आज्ञा है।
द्वारका में आपके दर्शनों के लिए नित्य भारी भीड़ होने लगी। जब तब सीता सहचरी जी ने श्री पीपा जी को समझाकर कहा कि अब यहाँ से कहीं अन्यत्र चलो, यहाँ भजन में बाधा हो रही है, दोनों द्वारका से चल दिए। बहुत सारे लोग आने लगे और वो लोग जो है संसार की बातें करते हैं अधिकतर, तो उन्होंने कहा कि यहाँ भजन में बाधा पड़ रही है, यहाँ से चलो, और वह सब चले गए, द्वारका से चल दिए। छठे मिलान बन मैं पठान भेंट भई, लई छीनी तिया कियो चैन प्रभु धाये हैं। छठे मुकाम पर पहुंचते ही इन्हें पठान मुसलमान मिल गए। उन्होंने सीता सहचरी को छीन लिया। उसी समय भगवान दौड़कर आ गए और दुष्टों को मारकर सीता सहचरी को ले आए। भगवान स्वयं दौड़कर आ गए। भगवान स्वयं भक्त के हमेशा साथ चलते रहते हैं, हमेशा उसे देखते रहते हैं। इसीलिए यहाँ पे लिखा है भगवान जो है वह स्वयं दौड़ कर आ गए, दुष्टों को मारकर सीता सहचरी को ले आए। इस प्रकार इनकी रक्षा करके और दर्शन देकर प्रभु ने इन्हें आनंदित किया। भगवान स्वयं आ गए। भगवान कब आते हैं? जब बिल्कुल शरणागत होते हैं, तब बिल्कुल निर्भर थे। भक्त जो होते हैं बिल्कुल निर्भर रहते हैं भगवान के, तब भगवान जो है उनके पीछे पीछे चलते हैं। आगे पढ़ते हैं, लिखा है, अभू लगी जावो घर, कैसे कैसे आवे डर, बोली हरि जानिए ना, भाव पेना आयो है। श्री पीपा ने श्री सीता सहचरी से कहा, देखो यहाँ कैसे कैसे संकट आते हैं, आगे भी आते ही रहेंगे, अतः अच्छा होगा कि अब भी तुम घर को चली जाओ और वहाँ सानंद रहो। श्री सीता सहचरी ने उत्तर दिया, भगवान हरि ही भय को हरने वाले हैं, हरि ही भय को हरने वाले, उन्होंने कहा। जो भगवान की शरण में रहता है वह निर्भर रहता है, इसलिए उन्होंने कहा कि हरि ही भय को हरने वाले हैं। जो बिल्कुल भगवान के शरणागत है उसे कोई भय नहीं है। रक्षक हैं, यह मैंने नहीं जाना, जान पाया, अथवा मेरे हृदय में दृढ़ विश्वास भाव अभी तक नहीं आया है, इसलिए आप ऐसी बात कहते हैं। आप ये कहते हैं, इसका मतलब अभी तक मेरे अंदर ये भाव नहीं आया है, उन्होंने कहा। क्योंकि हरि जो है वह हमेशा रक्षा करते हैं, और ये भाव जो है वह पीपा जी को तो दृढ़ था, और वह सीता सहचरी से कह रहे थे इस बात को कि देखो अभी भी यहाँ भय है, तुम चली जाओ वापस। उसका मतलब इसीलिए कह रहे होंगे, उन्होंने कहा आप इसीलिए कह रहे होंगे क्योंकि अभी तक मेरे अंदर ये भाव नहीं आया है पूरा। आगे पढ़ते हैं, लिखा है, ले तो हूँ परीक्षा मैं तो जानो तेरी शिक्षा ए पे, सुनी दृढ़ बात कान अति सुख पायो है। यह सुनकर पीपा जी ने कहा, मैं तुम्हारी परीक्षा ले रहा था, इसी से ऐसी बात कही।
यदि तुम्हारा भाव दृढ़ ना होता तो भगवान आकर रक्षा कैसे करते? मैं तुम्हारी बलवती निष्ठा को जानता हूँ। तुम्हारे द्वारा सबको शिक्षाएँ प्राप्त हो रही हैं। दृढ़ विश्वास की तुम्हारी बातें कानों से सुनकर मुझे अत्यंत सुख हुआ है। उन्होंने कहा, दूसरों को शिक्षा देने के लिए मैंने ऐसा कहा था। चले मग दूसरे सु, तामे एक सिंह रहे, आयो वासलेत शिष्य कियो समझायो है। आगे पढ़ते हैं, लिखा है, इसके उपरांत दोनों दूसरे उसी मार्ग से चले जिसमें एक सिंह रहता था, जो बहुतों को मारकर खा चुका था। लोगों ने उस रास्ते से चलना बंद कर दिया था। वह मानव की गंध पाकर समीप आ जाता था, परंतु इनकी सुगंध एवं इनके दर्शन से उसका अंतःकरण पवित्र हो गया। वह विनीत भाव से इनके निकट बैठ गया। लिखा है, इनकी सुगंध और दर्शन से उसका अंतःकरण पवित्र हो गया। एक सिंह जो था वह भी पवित्र हो गया। भक्त, भक्तों से, भक्त जो होते हैं सबको पवित्र कर देते हैं, लिखा है। इसलिए उनकी सुगंध और दर्शन से सिंह भी पवित्र हो गया, उसका अंतःकरण पवित्र हो गया। वह विनीत भाव से इनके निकट बैठ गया। तब इन्होंने उसे शिष्य करके समझाया कि अब तुम वैष्णव हो गए, अतः कि, किसी की हिंसा ना करना। आयो और गाँव शेष साई प्रभु नाव रहे, करे बांस हरे डरे, चीधर सुहायो है। वह साधारण मृग के समान आचरण करने लगा। इनके वरद हस्त के स्पर्श से वह भक्त बन गया। इसके बाद वह दूसरे गांव में पहुंचे। जो हमको यहाँ से सोचना चाहिए कि भक्त जो है वह जब एक सिंह को पवित्र कर सकते हैं तो अगर हम लोगों को कोई भक्त मिल जाए भगवान का तो हम लोग भी भगवान को प्राप्त कर लेंगे। इसलिए हमको Bhaktmaal पढ़ते हुए प्रार्थना करनी चाहिए भगवान से कि हमको भी किसी संत का ऐसे ही दर्शन हो जाए, जिससे हम भी अपना अंतःकरण शुद्ध करके भगवान को प्राप्त कर सकें। आगे पढ़ते हैं, इसके बाद वे दूसरे गांव पहुंचे। वहां अपने आपने शेषशाही भगवान के दर्शन किए और दुकानदार के ना देने पर सूखे बांसों को हरे करके एक हरा बांस भगवान को अर्पण किया। वहां से चलकर आप परम प्रेमी भक्त श्री चीधर जी के यहाँ पहुंचे। दो तिया पति देखें आए भग, भागवत ऐपे, घर की कुगति रति सांची ले दिखाई है। संतों के द्वारा पूर्व ही श्री पीपा जी के बारे में सुन चुके थे। भक्त चौधर जी भक्त चीधर जी और उनकी धर्म पत्नी ने देखा कि परम भागवत श्री पीपा जी अपनी स्त्री समेत पधारे हैं।
वे स्वागत करके परम प्रसन्न हुए, परंतु घर की हालत बहुत खराब थी। घर में खाने पीने का कुछ भी सामान नहीं था। इन्होंने अपनी सच्ची संत प्रीति का परिचय दिया। लहंगा उतारी बेची, दियो ताको सीधो लियो, करो अजू पाक बधु कोठी में दुराई है। श्री चीधर जी की स्त्री ने एकमात्र अपना वस्त्र लहंगा उतार कर दे दिया। श्री चीधर जी उसे बेचकर सीधा सामान ले आए और श्री पीपा जी के सामने रखकर बोले, महाराज, रसोई कीजिए और भगवान का भोग लगाइए। लहंगा के अतिरिक्त दूसरा वस्त्र पहनने के लिए नहीं था। उसके बिक जाने के कारण भगतिन का शरीर नग्न हो गया था। अतः श्री चीधर जी, श्री चीधर ने उसे कोठरी में छिपा दिया। करी ले रसोई सोई, भोग लगी बैठे कहियो, आवो मिली दो कही, पाछे सीथ भाई के, भाई है। श्री सीता सहचरी जी ने रसोई तैयार कर दी, भगवान का भोग लग गया। श्री पीपा जी ने चीधर, श्री चीधर भक्त से कहा, भक्तिन को बुला लाइए, आप और हम सब एक साथ ही बैठकर प्रसाद पाएँगे। श्री चीधर जी ने कहा, आप लोग प्रसाद पावें, उसे सीत प्रसाद प्रिय है। वाहू को बुलावो लियावो, आनी के जिमावो तब सीता गई ठौर जाई नगन लखाई है। वह बाद में पालेगी। तब श्री पीपा जी ने सीता सहचरी जी से कहा, तुम भीतर जाकर उन्हें बुला लाओ और उन्हें भी साथ ही प्रसाद पवाओ। तब वह भीतर गई तो उन्होंने जाकर देखा कि वह नग्न बैठी हैं। पूछे कहो बात ए, उघारे क्यों है गात कहीं, ऐसे ही बिहात साधु सेवा मन भाई है। सीता सहचरी जी ने जब भगतिन को नग्न देखा तो पूछा, कहिए क्या बात है, आपका शरीर उघारा क्यों है? तब श्री चीधर जी की स्त्री ने कहा, हम लोगों को संत सेवा हृदय से अत्यंत प्रिय लगती है, अतः हमारा समय इसी प्रकार बीतता है। आवे जब संत सुख होत है अनंत तन, ढंग्यो ढंक्यो के उघारो कहा चर्चा चलाई है। तब जब संत भग, भगवान पधारते हैं तब उनका दर्शन, सत्संग एवं स्वागत करके हमें अपार सुख होता है। हम परमानंद के सामने यह नश्वर शरीर ढका है अथवा उघारा है, लौकिक वार्ता की क्या चर्चा की जाए, भगवत वार्ता ही श्रेष्ठ है। उन्होंने ऐसा कहा। जानी गई रीति प्रीति देखी देखी एक इन्हीं में हम हूँ, कहावे ए पे छठा हूँ ना पाई है। सीता सहचरी जी ने जब ये बातें सुनी तो वे जान गईं, तब सब रहस्य उनकी समझ में आ गया। वे मन में विचारने लगी कि ऐसी रीति, ऐसी विचित्र प्रेम तो केवल इन्हीं भक्तों में दिखाई पड़ा। यूँ तो हम लोग भी साधु संतों के प्रेमी एवं सेवक कहलाते हैं, परंतु इनकी सेवा निष्ठा की जरा सी झलक भी साधु संतों के प्रेमी एवं सेवक कहे जाते हैं, परंतु इनकी सेवा निष्ठा की जरा सी झलक भी हम में नहीं आ पाई है। दियो पट आधो फारी, गही के निकारी लई, भई सुख सैल पाछे, पीपा सो सनाई है। इसके उपरांत सीता सहचरी जी ने अपनी धोती में से आधी फाड़ कर इन्हें दिया। उसे उन्होंने पहन लिया, तब उनका हाथ पकड़कर उन्हें घर से वहाँ लेवा लाई। सबों ने एक साथ बैठकर प्रसाद पाया। हृदय परिवर्तन कर देने वाली जो यह अनोखी घटना घटी, ये सुखमयी शैल, अद्भुत मनोरंजन, मनोरंजक बात थी। इसे सीता सहचरी सहचरी ने बाद में शयन करते समय पीपा जी को सुनाया। करे वैश्या कर्म अब धर्म है हमारो यही, कहीं जाए बैठी जहाँ नाजनी की ढेरी है। सपत्नी भक्त श्री चीधर जी की संत सेवा निष्ठा से प्रभावित होकर सीता सहचरी जी ने अपने पतिदेव से कहा, अब तो हमारा धर्म ये है कि हम वैश्यावृत्ति अपनाकर अपना शरीर बेचकर संत सेवा करें। ऐसा निश्चय कर वह दोनों वहाँ जाकर बैठे जहाँ अनाज की बड़ी मंडी थी। घिरी आए लोग जिन्हें नैननी को रोग लखी, दूर भयो सोग नेकु ने, नीके हूँ न हेरी है। उस समय उन्होंने अपना साधु वेश छिपा लिया था। श्री सीता सहचरी जी के अपार सुंदरता से आकृष्ट होकर वह लोग एकत्र हो गए जो आँखों के रोगी रूप निरखने के लोभी थे। समीप आकर जब उन लोगों ने उनको देखा तो उनके नेत्रों का रोग शोक अर्थात उनकी विषय दृष्टि नष्ट हो गई। वह लोग इनकी ओर जरा अच्छी तरह देखने में भी समर्थ नहीं हुए। वह स्वयं पतिव्रता स्त्री थी। पतिव्रता स्त्री को देखने से भी जो एक भक्त तो थी वो और पतिव्रता भी थी, तो ऐसा होता है कि उनको देखने से भी सब रूप नष्ट हो जाते हैं। कहें तुम कौन वारमुखी नहीं, भौन संग भरुआ सो गहे मौन सुनी परी बेरी है। लोगों ने श्री सीता सहचरी जी से पूछा कि आप कौन हैं, आपके साथ ये सज्जन आपके कौन हैं? इन्होंने उत्तर दिया, हम वैश्या हैं, हमारे घर द्वार कुछ भी नहीं है और हमारे साथ में यह हमारा भुंडुआ है। यह सुनकर वह सब स्तब्ध खड़े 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 ही रह गए, उनके तन मन गतिहीन हो गए। करी अन्न राशि आगे, मुहर रुपया पागे, पठे दई चीधर के तब ही निबेरी है। फिर जिन लोगों ने उन्हें द्वारका में देखा था उन्होंने पहचान कर बताया, अरे ये परम भक्त श्री पीपा जी और ये उनकी धर्म पत्नी सीता सहचरी जी हैं। तब तो लोगों ने उनके आगे वस्त्र, अन्न वस्त्र और मोहरों के ढेर लगा दिए। श्री पीपा जी ने वह सब सामान भक्त चीधर के यहाँ भेज दिया। श्री चीधर जी ने साधु और ब्राह्मणों को खिला पिला कर एवं दक्षिणा देकर सर्वस्व समाप्त कर दिया। वह भी सम, समाप्त कर दिया सब कुछ, कुछ भी संग्रह नहीं किया, कुछ भी रखा नहीं उन्होंने भी।
आज्ञा मांगी, टोणे आए, कभू भूखे, कभू घाए, औचक ही दाम पाए, गयो हो स्नान के। गयो हो स्नान को। श्री चीधर भक्त से आज्ञा मांगकर उनसे विदा लेकर सीता सहचरी समेत श्री पीपा जी टोणे ग्राम को आए। मार्ग में जब कोई प्रेमी भक्त नहीं मिलते थे तो आप भूखे ही रह जाते थे और यदि मिल जाते तो प्रसाद पाकर तृप्त हो जाते थे। टोड़े में आप गांव से बाहर कुटी बनाकर रहने लगे। मुहरनी भाणो भूमि गाड़ो, देखी छाणी आयो कही, निसी तिया बोली जावो सर आन को। एक दिन आप स्नान करने के लिए गए थे तो वहाँ एकाएक आपको मोहरों से भरे हुए कई मटके दिखाई पड़े। उस मिले हुए धन को त्याग कर आप चले आए। रात में सीता सहचरी जी से आपने बताया कि उस सरोवर सरोवर पर स्वर्ण मुद्राओं से भरे मटके में मटके मैं छोड़ आया हूँ। सुनकर उन्होंने कहा, अब आप उस तालाब पर स्नान करने मत जाइए, दूसरे पर जाया कीजिए। चोर चहें चोरी करें, ढरे सुनी वाही ओर, देखें जो उघारी सांप डारे हते प्राण को। संयोगवश चोरी करने की इच्छा से वहीं कहीं कुटी के और पास छिपे हुए चोरों ने ये बात सुन ली। वह तुरंत उसी सरोवर पर गए और जाकर देखा तो उन पात्रों में सांप भरे हुए थे। सांप भरे हुए हैं। चोरों ने समझा कि हमें सांपों से कटवा कर मरवा डालने के लिए ही ऐसी बातचीत आपस में कर रहे थे। बदला लेने की भावना से उन चोरों ने मुहर भरे सभी माट उखाड़े और पीपा जी की कुटी में छप्पर फाड़ कर ऊपर से पटक पटक कर भाग गए। भगवान देते हैं तो छप्पर फाड़ कर देते हैं और लेते हैं तो चमड़ी उचेल कर लेते हैं। ऐसे आए परी गानी, ऐसे आए परी गनी, सात सत बीस भई, तोले पांच बांट करे एक के प्रमाण को। संत सेवा के लिए भगवान के द्वारा दिए हुए धन को जब पीपा जी ने संभाला, तब मालूम पड़ा कि 720 सोने की मोहरें हैं और एक एक मोहर तौल में पाँच पाँच तोले की है। जो ही आवे द्वार ताही देते हैं आहार और बोली के अनंत संत भोजन करायो है। श्री पीपा जी ने विचारा कि अर्थ तो अनर्थों का मूल है, अतः उसका सदुपयोग करने लगे। जो भी द्वार पर आता आप उसे सादर भोजन कराते, साधु महात्माओं को निमंत्रण देकर बड़े बड़े विशाल भंडारे कराने लगे, असंख्य संत प्रसाद पाने लगे। बीते दिन तीन धन खाए प्याए छीन कियो, लियो सुनी नाम नृप देखी बे को आयो है। इस प्रकार खिला पिला कर संपूर्ण धन को श्री पीपा जी ने तीन दिन में समाप्त कर दिया। आपकी इस विशाल कीर्ति को टोहड़े राजा सूर्यसेन मल ने सुना। बीते देखी बे प्रसन्न भयो, नयो देवो दीक्षा मोही, दीक्षा है अतीत करे आप सो सुहायो है। तो वह दर्शन करने के लिए आया और दर्शन करके बहुत प्रसन्न हुआ। फिर बड़ी नम्रता से राजा ने प्रार्थना की और कहा, आप मुझे शिष्य बना लीजिए। श्री पीपा जी ने कहा, पहले संसार की वासनाओं को त्याग कर अतीत वैराग्यवान हो जाओ। वे विषयासक्त को दीक्षा देना व्यर्थ है, जिसमें विरक्त भाव दृढ़ है, उसे हम लोग दीक्षा शिक्षा देकर अपने समान सुंदर बना लेते हैं। उन्होंने ऐसा कहा। चाहो सोई करो हुए, कृपाल मोको ढरो, अजू धरो, आनी संपत्ति ओ। रानी जाय लियायो है। राजा ने कहा, आप जो चाहोगे, जैसी आज्ञा मुझे दोगे, मैं वही करूँगा। आप कृपालु होकर मुझ पर कृपा करें। तब आपने आज्ञा दी कि यदि ऐसा हो तो आप अपनी सब संपत्ति, अहमता और रानियों को ममता यहाँ लाकर मुझको अर्पण कर दो। श्री पीपा जी को भी ऐसी परीक्षा देनी पड़ी थी। राजा ने राज्य और रानियाँ लाकर अर्पण कर दी। करी के परीक्षा दई, दीक्षा संग रानी दई, भई ए हमारी करो, पर्दा न संत सो। इस प्रकार श्री पीपा जी ने राजा की परीक्षा लेकर उसको मंत्र दीक्षा दी। फिर संपत्ति और रानियों को लौटाकर कहा कि संपूर्ण राज्य तथा रानियाँ आज से अब हमारी हैं, इनमें अब ममता ना रखना। मेरी आज्ञा से इनका पालन पोषण करना, तन मन और धन से संत सेवा करना। रानियों को आज्ञा दी कि संतों से पर्दा ना करके उनकी सेवा करना। दियो धन घोरा कछु, राख्यो दे निहोरा भूप, मान तन छोरा बड़ो, मान्यो जीव जंत सो। इसके बाद राजा ने बहुत अनुनय विनय करके गुरुदेव को एक घोड़ा और संत सेवार्थ बहुत सा धन भेंट किया। आपने उसमें से कुछ धन रख लिया, शेष लौटा दिया। गुरुदेव के उपदेश अनुसार राजा ने अहंकार को त्याग दिया और सभी जीव जंतुओं को अपने से बड़ा मानने लगा। सुनी जरी बरी गए, भाई सेन सूरज के ऊरज प्रताप कहाँ, कहे सोता कंत सो। यह समाचार सुनकर राजा के भाई बंधु जल भुन गए, परंतु महान प्रतापी सीतापति श्री पीपा जी से वह कुछ भी ना कह सके। आयो बनी जारो मोल, आयो बनी जारो मोल, लियो चाहे खेलनी को, दियो बहकाए कहो, पीपा जो अनंत सो। इसी बीच एक व्यापारी बैलों को खरीदने के लिए टोणे गांव आया। राजा के भाइयों ने उसे बहकाया कि पीपा भगत बैलों के बहुत बड़े व्यापारी हैं, उनके पास बहुत अच्छे अच्छे बैल हैं, वहीं चले जाओ, उन्होंने उन्हीं से कहो तुम्हें बैल मिल जाएंगे। तो उन्होंने ऐसा कहा, गए उठी पाछे बोली, संतनी महोछो कियो, आयो वाही समय कहीं लेहु मन भाए हैं। श्री पीपा जी ने कहा, आपको जितने बैल चाहिए उतने मिल जाएंगे, परंतु आज अभी यहाँ नहीं है, गांव में चढ़ने के लिए भेज दिए हैं।
कल दोपहर को आकर आप ले जाइएगा। इसके बाद वह व्यापारी तो रुपये देकर चला गया। आपने संतों को बुलाकर भंडारा महोत्सव कर दिया। उसी में सब रुपये खर्च कर दिए। वह बंजारा निर्धारित समय पर आ गया और बोला, मुझे बैल दीजिए, बैल कहाँ है? उस समय पंगत हो रही थी। सैकड़ों संत बैठे प्रसाद पा रहे थे। श्री पीपा जी ने पंगत की ओर हाथ से संकेत करके कहा, यही सब मेरे बैल धर्म स्वरूप संत हैं। मैं इन्हीं का व्यापार करता हूँ। इनमें से जितने आपको चाहिए आप उतने ले जाइए। दर्शन करी ही भक्ति भाव भरियो, आनी आनी के बसन सब साधु पहिराए हैं। उस व्यापारी ने संतों के दर्शन किए, उसके हृदय में भक्ति भाव भर गया। वह उसी समय बाज़ार को गया और वस्त्र लाकर उसने सभी साधुओं को पहनाया। और दिन नहान गए, घोड़ा चढ़ी छोड़ी दियो, लियो बांधियो दुष्टननी, आयो मानो ल्याए हैं। एक दिन श्री पीपा जी घोड़े पर चढ़कर स्नान करने के लिए सरोवर पर गए। घोड़े को वहीं छोड़कर आप स्नान करने लगे। इतने में ही दुष्ट चोरों ने आकर घोड़े को पकड़ लिया और उसे छिपाकर बाँध दिया। आप जब स्नान करके आए तो घोड़ा ज्यों का त्यों वहीं खड़ा, वहीं पर खड़ा मिला। वो स्नान करके आए, घोड़ा वहीं पे खड़ा था और एक घोड़ा उन्होंने, चोरों ने भी बाँध दिया था। लिखा है आगे, मानो उसी को ले आए हों। घोड़े पर चढ़कर आप अपने आश्रम में आ गए। जब चोरों ने यह समझ, चमत्कार देखा तो वे डर गए और घोड़े को ले आए। तब वह घोड़ा नहीं दिखाई पड़ा। उन्होंने चोरी छोड़कर शिष्यता स्वीकार की। इससे हमको क्या मालूम पड़ता है कि भक्तों का सब कुछ दिव्य होता है। आगे पढ़ते लिखा है लिखा है, गए हैं बुलाए आप, पाछे घर संत आए, अन्न कछु नाहिन कहूँ, जाए करी ल्याई है। एक बार श्री पीपा जी राजा सूर्य सूर्यसेन मल के यहाँ एक झगड़े का एक ही स्त्री को दो पुरुष अपनी अपनी स्त्री बताते थे। एक पुरुष रूपधारी प्रेत को बोतल में बंद कर सच्चे व्यक्ति को श्री पीपा जी ने पत्नी सौंप दी। यह फैसला करने के लिए गए थे। एक झगड़े का फैसला करने के लिए गए थे और ठीक है, आपके चले जाने के बाद कुटी पर कुछ संत जन पधारे। संयोगवश उस दिन कुटी में अन्न धन कुछ भी नहीं था। संत सेवा के लिए कहीं जाकर कुछ ले आऊँ, ऐसा विचार कर श्री सीता सहचरी जी बाज़ार को गई। विषय बने एक देखी के बुलाए लई, दई सब सौज कहीं सही निसी आई है। वहाँ इन्हें देखकर एक दुराचारी बनिए ने बुलाकर पूछा, आपने सामान की आवश्यकता बताई? तब उसने सब सीधा सामान देकर कहा कि आप रात को मेरे पास अवश्य आइए।
भोजन करत मांझ पीपाजू पधारे पूछी, वारे तन प्राण जब कही के सुनाइए। जब सामग्री लेकर आप कुटी पर आई, रसोई हुई और भोग लगाकर जब महात्मा लोग भजन भोजन कर रहे थे, उसी समय पीपा जी पधारे। उन्होंने पूछा कि सामान कहाँ से आया? तो श्री सीता सहचरी ने सब बात बतला दी। उसे सुनकर श्री पीपा जी ने उनकी संत सेवा निष्ठा पर अपना शरीर और प्राणों को न्यौछावर कर दिया। कनी के सिंगार सीता चली झुकी मेह आयो, कांधे पे चढ़ायो बपू बनिया रिझाइए। साय काल को श्रृंगार करके श्री सीता सहचरी बनिए के पास जब जाने को तैयार हुई तो उसी समय पानी बरसने लगा, कीचड़ हो गया, कैसे जाएं, श्रृंगार बिगड़ेगा। तब श्री पीपा जी ने उन्हें कंधे पर चढ़ा लिया और उस बनिए को प्रसन्न करने के लिए चले। कंधे पर चढ़ाकर चले पीपा जी। हाट पे उतारी दई, द्वार आप बैठे रहे, चहे सूके पग माता कैसे करी आयो हैं। श्री पीपा जी ने सीता सहचरी को ले जाकर बनिए के द्वार पर उतार दिया। वह भीतर चली गई। आप बाहर द्वार पर बैठ गए। इनके दर्शन चिंतन से एवं अन्न के संत भगवंत की सेवा में लगने से उसकी बुद्धि शुद्ध हो चुकी थी। लिखा है पहले से बुद्धि शुद्ध हो चुकी थी उसकी। उसका जो अन्न था ना, वह संतों को मिल गया था भोजन में, इसलिए उसकी बुद्धि पहले ही शुद्ध हो चुकी थी। अतः मुख पर दृष्टि ना पड़कर उस बनिए की दृष्टि इनके चरणों पर पड़ी। इनके सूखे श्री चरणों को देखकर उसने पूछा, माता जी आप यहाँ तक कैसे आई हैं? उन्होंने पूछा। स्वामी जी लेवाए लियाए कहाँ हैं? निहारो जाए आए पाए परियो डरियो राखो सुखदाई हो। उन्होंने उत्तर दिया, स्वयं श्री स्वामी जी अपने कंधे पर बैठा कर लाए हैं। फिर उसने पूछा, वह कहाँ है? आपने कहा, तुम जाकर देखो, वह बाहर ही होंगे। वह बाहर आकर श्री पीपा जी के चरणों में गिर गया और बोला, आप कृपा करके हमारी रक्षा करो, आप तो जीव मात्र को सुख देने वाले संत हैं। उन्होंने ऐसा कहा। मानो जीनी संक काज, कीजिए निसंक धन, दियो बिन अंक जापे, लरे मरे भाई हो। श्री पीपा ने कहा, आप अपने मन में किसी प्रकार की शंका व भय ना करें, निसंकोच एवं निडर होकर अपना काम करें। आपने हम लोगों के साथ बड़ा भारी उपकार किया है। जिस धन व वास्ते सहोदर भाई भी परस्पर लड़ते और मरते मारते हैं, वह धन आपने बिना रुका लिखाए ही संतों की सेवा में लगा दिया, संतों की सेवा के लिए दे दिया। मरियो लाज भार चाहे, धसों भूमि फार द्रग, बहे नीर धार देखी दई दीक्षा पाई हो। वह बनिया लज्जा और ग्लानि के मारे दबा मरा जा रहा था। वह चाहता था कि धरती फट जाए और मैं उसमें समा जाऊं तो अच्छा है। उसकी आंखों से आंसुओं की धारा बह रही थी। श्री पीपा जी ने उसे इस प्रकार दुखी देखा तो उन्हें बड़ी दया आई। उसे दीक्षा दी। वह भगवत भक्ति पाकर कृतार्थ हो गया।
चलत चलत बात नरपति श्रवण परी, भरी सभा विप्र कहें बड़ी विपरीति है। श्री पीपा जी के सीता सहचरी को कंधे पर चढ़ाकर बनिए के यहाँ पहुँचाने के बाद चलते चलते राजा सूर्य सेन मल के कानों में पड़ी। राजा की भरी सभा में भक्ति विमुख ब्राह्मणों ने श्री पीपा जी की निंदा करते हुए कहा, उनका यह आचरण धर्मशास्त्र के बिल्कुल विरुद्ध है। भूप मन आई है निपट घटाई होत, भक्ति सरसाई नहीं, जाने घटी प्रीति है। राजा के मन में भी यही आया कि वस्तुतः इसमें प्रतिष्ठा में हानि हुई और ये अनुचित कार्य है। वस्तुतः अब तक भक्ति का रहस्य राजा की समझ में नहीं आया था। ये ऐसा क्यों लिखा है? तो भक्तों की जो लीलाएँ होती हैं, वह हम इस बुद्धि से नहीं समझ सकते हैं। वह भक्त जैसे दिव्य हैं, वैसे ही भगवान भी दिव्य होते हैं। इसी तरह से भगवान और भक्त की जो लीलाएँ होती हैं, उसको हम लोग अपने मन और अपनी माइक बुद्धि से नहीं समझ सकते हैं। इसलिए हमको हमेशा भक्तों के कार्यों में बुद्धि नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि हम लोग उसे कभी नहीं समझ सकते हैं। आगे पढ़ते लिखा है, उसका हृदय विशुद्ध भक्ति के रस से सरस नहीं हो पाया था, इसलिए गुरुदेव की श्री चरणों में भी उसकी प्रीति घट गई। चले पीपा बोध then, द्वार ही ते सुधि दई, लई सुनी कही आवो, करो सेवा रीति है। वह यह जानकर समर्थ पीपा जी उसे समझाने एवं उसके हृदय में भक्ति सुस्थिर करने चले। राजद्वार पर पहुंचकर द्वारपालों के द्वारा अपने आगमन की सूचना भेजी। भीतर से राजा ने कहला भेजा कि इस समय पूजा कर रहे हैं, कुछ देर बाद आवेंगे। बड़ो मूड राजा मौजा, गाठे बैठ्यो मोची घर, सुनी दौरी आयो रहे, ठाड़े कौन नीति है। ये सुनकर श्री पीपा जी ने कहा, राजा बड़ा मूर्ख है, मोची के घर पर बैठकर जूते गांठ रहा है और कहता है कि मैं सेवा पूजा कर रहा हूँ। तो वो असल में मोची के घर पर ही था। राजा ने झूठ बुलवाया था ये, और पीपा जी को ये मालूम पड़ गया क्योंकि वे भक्त थे। भक्त को जैसे भगवान सर्वव्यापक होते हैं ना, वैसे भक्त भी सर्वव्यापक होते हैं। ये बात जो है वह लोग मानेंगे नहीं, लेकिन भक्त जो है वह भी सर्वव्यापक होते हैं, ऐसा शास्त्र कहते हैं। केवल एक सृष्टि रचना जो होता है, भगवान का जो गुण होता है, केवल वह नहीं होता है, बाकी जितने भी गुण भक्त भगवान में होते हैं ना, वे सब होते हैं भक्त में। तो जैसे अंतर्यामी भगवान होते हैं ना, वैसे भक्त भी अंतर्यामी होते हैं, इसलिए पीपा जी को सब कुछ पता था।
त्रिकालदर्शी भी होते हैं भक्त। तो इसलिए पीपा जी को मालूम पड़ गई ये बात तो कि वह मूर्ख है, मोची घर पर बैठे जू, जूते गांठ रहा है और कहता है कि मैं सेवा पूजा कर रहा हूँ। राजा ने द्वारपालों के मुख से जब ये बात सुनी तो दौड़ कर आया और चरणों में गिर पड़ा। वह आश्चर्यचकित था, वस्तुतः मन से मोची के घर पर पहुँच गया था। लिखा है मन से मन से मोची घर पर पहुँच गया था वह। पुनः श्री पीपा जी ने कहा, मैं यहाँ खड़ा रहूँ और तुम मोची के घर जाकर जूता गांठो, ये कौन सा न्याय है? वह मन से सोच रहा था तो भक्त ने उनके मन की बात तक सोच ली। अभी ऐसा कौन कर सकता है? कोई मनुष्य कर सकता है ऐसा? नहीं कर सकता है। केवल भगवान कर सकते हैं। जैसे भगवान में शक्तियाँ होती हैं, वैसी सभी शक्तियाँ भक्त में भी होती हैं। भगवान सब उनको दे देते हैं। हथी घर मांझ बांझ, रानी एक रूपवती मांगी वही ल्यावो, बेगी चलियो सोच भारी है। उस राजा के महल में एक अत्यंत रूपवती परंतु बंध्या रानी थी। उसमें राजा की विशेष आसक्ति जानकर श्री पीपा जी ने कहा, तुम शीघ्र उस रानी को मेरे पास ले आओ। राजा महल की ओर चला, परंतु उसे बड़ा शोक संकोच हो रहा था कि मैं रानी को कैसे लाऊं। डगमग पांव धरे, पीपा सिंह रूप करे, ठाड़ो देखी डरे, इत आवे आप ख्वारी हैं। जैसा हम लोग को यहाँ पे पढ़ के भी लगता है और जैसा मैंने सुना है, पीपा जो, पीपा जी जो थे वह बहुत ही शक्तिशाली और बहुत ही क्रोधित भी थे। मतलब वैसा क्रोध नहीं था उनमें जैसा हम लोग में होता है, वो केवल दिखाने के लिए था, लेकिन वह बहुत ही शक्तिशाली राजा थे। ठीक है, वैसा क्रोध नहीं था जैसा हम लोग में होता है। वो भी दिव्य भक्तों का जो क्रोध होता है वह भी दिव्य क्रोध होता है, वह माया वाला क्रोध नहीं होता है। तो बाकी जो राजा थे ना, वह भी उनसे डरते थे। आगे पढ़ते हैं, लिखा है, चलते समय उसके पैर डगमगा रहे थे। रनिवास में घुसते ही उसे भयंकर सिंह दिखाई पड़ा। उसे देखकर राजा डर गया और वहीं खड़ा हो गया। पीछे लौटने में बुराई और आगे जाने का साहस नहीं रहा। फिर वह सिंह गायब हो गया। जाए तो बिलाए गयो, तिया ढिग सुत नयो नयो भूमि पर कला जानी न तिहारी है। राजा किसी प्रकार रानी के पास पहुंचा तो उसके पास अभी का जन्मा हुआ एक बालक दिखाई पड़ा। अब राजा की समझ में आया कि गुरुदेव भगवान में कितनी सामर्थ्य है। वहीं पृथ्वी पर साष्टांग दंडवत प्रणाम करके राजा ने स्तुति की, हे प्रभु, आप, हम आपकी माया को नहीं जान सकते हैं। आपके सिंह एवं शिशु दोनों ही रूप वंदनीय हैं। प्रगटयो स्वरूप निज खीजी के प्रसंग कह्यो, कहाँ वह रंग शिष्य भयो लाज टारी है। राजा की प्रार्थना से प्रसन्न होकर निज स्वरूप से श्री पीपा जी वहीं प्रकट हो गए और फटकारते हुए बोले, कहो वह पहले वाला रंग कहाँ गया जब तुमने लोक लज्जा और मोह का त्याग करके सारा राज्य और रानियां मुझे अर्पण की थी और मेरे शिष्य हुए थे। उन्होंने ऐसे फटकार कर कहा।
कियो उपदेश नृप, हृदय में प्रवेश कियो, लियो वही पन आप आए आए निज धाम है। अब जब राजा का अंतःकरण पवित्र हो गया, तब श्री पीपा जी ने उसे अनन्य भक्ति का उपदेश दिया। तो भक्ति कब मिलती है? जब हृदय जो है, अंतःकरण जो है, वह शुद्ध हो जाता है। वह कौन करता है? संत करते हैं स्वयं। तब भक्ति मिलती है, तब भगवान का प्रेम मिलता है। और भक्ति भी दो तरह की होती है, ठीक है। कौन कौन सी? एक होती है पहले प्रेम लक्षणा मिलती है और उसके बाद सिद्धा भक्ति मिलती है, फिर भगवान मिल जाते हैं। आगे पढ़ते हैं, लिखा है, वह राजा के हृदय में प्रविष्ट हो गया, अर्थात राजा ने सम्यक प्रकार से धारण कर लिया। उसने वही पहले वाला अपना प्रण जिसे कि शिष्य होते समय अपनाया था, फिर से धारण कर लिया। गुरु, संत और भगवंत को एक रूप मान लिया। गुरु, संत और भगवान ये सब एक हैं, एक रूप मान लिया। श्री पीपा जी अपने आश्रम विक्रम संवत चौदह सौ बहत्तर में गागरो नगर को लौट आए। बोलियो एक नाम साधु, एक निसी देहु तिया, लेहु कही भागो संग भागी सीता वाम है। एक साधु रूपधारी नाम का साधु दुराचारी श्री पीपा जी के पास आकर बोला, आप अपनी स्त्री को मुझे एक रात के लिए दे दें। आपने कहा, ले जाओ। उसने सीता सहचरी से कहा, आप मेरे संग दौड़ कर चलो। आज्ञा के अनुसार ये उसके साथ दौड़ती हुई चलने लगी, परंतु दौड़ते दौड़ते सारी रात बीत गई, फिर भी उसका घर नहीं आया। प्रात भये चले नाही, रैन ही की आज्ञा प्रभु, चलियो हारी आगे घर घर देखो ग्राम है। प्रातःकाल हो गया, ये बैठ गए, बैठ गई और बोली कि अब मैं आपके साथ एक पल पग भी नहीं चल सकती हूँ, क्योंकि मेरे स्वामी जी की यह आज्ञा थी कि इनके साथ एक रात रहना। सो वह रात बीत गई। उसने सोचा कि थक गई हैं, अतः पालकी या गाड़ी ले आऊँ, उसमें बैठा कर ले चलूँ। वह गांव में गया तो घर घर में श्री सीता सहचरी के दर्शन हुए। तब उसकी आंखें खुली। आयो वाही ठौर चलो, माता पहुँचाए आओ, आए गहे पाव भाव भयो गयो काम है। वहीं आकर बोला, माता जी चलो आपको स्वामी जी के पास पहुंचा आवे। आश्रम में आकर वह श्री पीपा जी और श्री सीता सहचरी के पैरों में गिर पड़ा। उसके मन से काम वासना दूर हो गई और संत भगवंत की भक्ति में दृढ़ भाव हो गया। विषयी कुटिल चारी साधु भेष लियो धारी, कीनी मनोहारी कही तिया निज दीजिए। एक बार चार कामी कुटिल दुष्टों ने सुंदर माला तिलक आदि धारण कर लिया और श्री पीपा जी के निकट आकर बड़ी नम्रता से बोले, आप सच्चे संत सेवी हैं, आज अपनी स्त्री में हमें दे दीजिए। आप बोले, यहाँ तो सर्वस्व आपका ही है, बिना मांगे ही ले, ले सकते हैं। करी के सिंगार सीता कोठे मांझ बैठी जाए, चाहे मग आतुर हुए अजू जाहू लीजिए।
श्री स्वामी जी की आज्ञा अनुसार सीता सहचरी श्रृंगार करके कोठे में जा बैठी। श्री पीपा जी ने उन्हें काम भाव से व्याकुल होकर प्रतीक्षा करते देखा तो कहा, आप लोग कोठे में जाइए। गए जब द्वार उठी, नाहरी सुफारी बेको फारे नहीं बानो जानी, आए अति खींचिए। जैसे ही ये लोग कोठे के द्वार पर गए, वैसे ही एक सिंघनी इन सबके ऊपर इन्हें फाड़ डालने के लिए झपटी, परंतु उसने साधु वेश जानकर फाड़ा नहीं। वह चारों भयभीत होकर भागे और श्री पीपा जी से नाराज़ होकर बोले, तुमने तो वहाँ हम लोगों को मरवाने के लिए सिंघनी बैठा बैठा रखी है। तुम साधु नहीं, दुष्ट मालूम पड़ते हो। अपनो विचारो हियो, कियो भोग भावना को, मानी साच भय शिष्य प्रभु मति दीजिए। हंसकर आपने कहा, आप लोग अपनी हृदय की कुत्सित भावनाओं को देखिए। अनधिकार भोग भावना ही सिंघनी है, वह तुम्हें छोड़ नहीं सकती है। सद्भाव से पुनः जाकर देखिए। उन लोगों ने फिर जाकर देखा तो सीता सहचरी विराजमान है। वह सब चरणों में पड़कर रोने एवं अपराध क्षमा करने की प्रार्थना करने लगे। श्री पीपा जी की बात को सत्य मानकर वह सब उनके शिष्य बन गए। उनकी वह बुद्धि नष्ट हो गई, सभी भक्त भक्त बन गए। गुजरी को धन। तो अब की बार जो ये वाला कविता है, इसमें एक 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 पद पे इसमें एक एक कथा दी हुई है तो हम उसको एक एक करके पढ़ेंगे। लिखा है, गुजरी को धन। श्री पीपा जी के यहाँ विराजमान साधु संतों ने एक दिन दही पाने की इच्छा प्रकट की कि आज तो श्री रघुनाथ जी का दही भोग आरोगने का मन है। उसी समय एक ग्वालिन दही बेचती हुई उधर आई। इससे यह जाना गया कि भगवान अपने भक्तों के मनोरथ पूर्ण करते हैं। श्री पीपा जी ने दही का मूल्य पूछा तो उस ग्वालिनी ने तीन आना बताया, परंतु उस समय पीपा जी के पास एक भी पैसा नहीं था। उन्होंने उससे कहा, तू दही दे दे, पैसे अभी नहीं हैं। आज जो कुछ भी, आज जो भी कुछ भेंट में आ जाएगा वही तुझको मिल जाएगा। यदि कुछ ना आया तो तुम्हारा दही ही भेंट समझा जाएगा। ग्वालिनी ने स्वीकार कर लिया। दही का भोग लगा। साधुओं ने शक्कर मिलाकर भोग लगाया और बड़े प्रेम से दही पाया, पिया। उसी समय श्री पीपा जी का एक शिष्य आया और उसने एक मोती माला के समेत बहुत सा धन भेंट किया। इन्होंने मोती माला और संपूर्ण धन ग्वालिनी को दे दिया। इससे यह प्रकट हुआ कि संत जैसा कहते हैं वैसा ही करते हैं। उनका भगवान ही स्वयं कार्य करते हैं संतों का तो।
वह बेचारी ग्वालिन इतना धन लेने में डरी कि सुनते ही राजा छीन लेगा। वह उस धन को घर लाई, उसमें से कुछ थोड़ा अपने पास रखा। शेष का भक्त भगवान सेवा में खर्च करके श्री पीपा जी की शिष्या बन गई, भक्ति करने लगी। आगे पढ़ते लिखा है, गुजरी को धन दियो, पियो दही संतनी ने, ब्राह्मण को भक्त कियो देवी दी निकारी के। अब देवी जी निकारी के जो दूसरा वाला है, वो वाली कथा हम लोग पढ़ते हैं। एक ब्राह्मण था, वह देवी का बड़ा भारी भक्त था। एक बार उसने एक बड़ा भारी भंडारा महोत्सव किया। उसमें भोजन करने के लिए उसने गांव भर को निमंत्रण दिया तो सभी लोगों ने स्वीकार किया, परंतु श्री पीपा जी ने इनकार कर दिया। ये जानकर वह उनके पास पहुंचा और शीश झुकाकर बड़ी विनती की और हट करने लगा कि आप भी चलिए। भक्तराज श्री पीपा जी ने कहा, जहाँ श्री सीताराम जी को भोग नहीं लगता है वहाँ हमारा क्या काम, हम वहाँ नहीं जा सकते हैं और ना भोजन कर सकते हैं। बाद में उनकी दीनता देखकर आपने कहा, यदि तुम सभी पकवान शाक जितने बने हैं सब में से थोड़ा थोड़ा अमनिया ले आओ, मैं अपने भगवान को भोग लगाऊंगा और प्रसाद पालूंगा। उसने स्वीकार किया और वैसा ही किया। तब आपने भी प्रसाद पाया। सबको खिलाने पिलाने के बाद जब रात में वह ब्राह्मण सोया तो स्वप्न में देवी जी ने आकर उससे कहा, तुमने इतना बड़ा भंडारा किया परंतु मुझे तो खाने को नहीं मिला, मैं तो भूखी मर गई। ब्राह्मण ने कहा, क्यों? देवी ने कहा, जब पीपा जी ने भोग लगाया तो उसी समय भगवान के पार्षदों ने मुझे मंदिर से बाहर निकाल दिया। अब तक मैं उनके भय से कांप रही हूँ। तब ब्राह्मण की आंखें खुली तो उसने सोचा, जब पार्षदों से देवी डर गई तो मेरा क्या कल्याण करेंगी, अतः अब मैं प्रातः होते ही श्री पीपा जी का शिष्य बन जाऊंगा। कब सवेरा हो, कब मैं श्री पीपा जी से जाकर सब बात कहूँ। इसी अभिलाषा से प्रातः होते ही वह उनके पास गया और सब समाचार बताकर शिष्य बन गया। गांव ने गांव के दूसरे देवी भक्तों ने जब ये समाचार सुना तो वह सब श्री पीपा जी के शिष्य हो गए, वैष्णव बनकर भगवान की उपासना करने लगे। तो ऐसा यहाँ लिखा है कि देवी जी ने पार्षदों से डर कर कहा, वह केवल इसीलिए कहा कि देवी जी चाहती थी, देवी जी की भक्त थे ना तो देवी जी चाहती थी कि वह भी वैष्णव भक्त बन जाए, इसलिए उन्होंने ऐसा किया। लेकिन देवी जी जो है जो है वह स्वयं पराशक्ति होती हैं, ठीक है। तो ये कथा जो है ये केवल उसी लिए है जिससे वह वैष्णव बन जाए। आगे लिखा है तेली को जीवायो, इसके लिए कथा लिखी है, तेली को जीवायो। एक दिन एक रूपवती तेलिन तेल लो तेल लो तेल लो जोर जोर से कहकर तेल बेचती घूम रही थी। श्री पीपा जी ने उससे कहा, तेल लो तेल लो कह कहकर चिल्लाती हो, इस सुंदर मुख से कभी कभी सीताराम सीताराम भी कह दिया करो तो तुम्हारा कल्याण हो जाए। उसने क्रोधित होकर कहा, सीताराम सीताराम तो विधवाएँ जपती हैं अथवा जब कोई मर जाता है, तब शमशान घाट पर ले जाते समय राम राम सत्य कहते हैं, मैं क्यों कहूँ? इसके बाद तेल बेचकर जब वह घर पहुँची ही थी कि उसके पति की नाक में चौखट की टक्कर से चोट लगी और वह गिरकर मर गया। अब तो आर्त स्वर से हाय राम हाय राम कहकर विलाप करने लगी। लोग उसे लेकर शमशान घाट की ओर चले। श्री पीपा जी के आश्रम के समीप होकर निकले। वह तेलिन रो रो कर राम नाम सत्य कह रही थी। सबसे बोली कि इन्हीं के कहने से मेरा पति मरा है। सबों ने श्री पीपा जी से प्रार्थना की और आजन्म नित्य नाम जपने की प्रतिज्ञा की। तब श्री पीपा जी ने उसे जीवित कर दिया। वह तेली तो भगवान के नाम का उपदेश लेकर विरक्त हो गया। तेलिन समेत घर के सभी लोग भक्त हो गए। आगे लिखा है, भैंस चोर निपे फेरी ले आयो। इसके लिए कथा लिखी है, भैंस फेर फेरी ले आयो। एक भक्त की दी हुई एक दूध देने वाली भैंस श्री पीपा जी के आश्रम में बंधी थी। रात को चोर लोग आए और भैंस खोल कर ले चले। श्री पीपा जी जग रहे थे। अभी वे लोग थोड़ी ही दूर पहुँचे थे कि ये उसकी पड़ियाँ लेकर चोरों के पीछे चले और इन्हें, उन्हें ज़ोर ज़ोर से पुकार कर उनसे कहने लगे कि इस पड़िया को भी ले जाओ। बिना पड़िया के भैंस दूध कैसे देगी? इनकी उदारता से प्रभावित होकर वह सब लौट आए और शिष्य बन गए। उन्होंने चोरी करना छोड़ दिया। आगे है, गाड़ी भरी आयो। इसके लिए कथा दी हुई है। आश्रम में विशेष भीड़ भाड़ देखकर श्री पीपा जी ने श्री सीता सहचरी से कहा, यहाँ भजन में बाधा होती है। चलो कहीं अन्यत्र एकांत वन में बैठकर श्री राम नाम का स्मरण करेंगे। ऐसा कहकर सीता सहचरी समेत आप आश्रम में चल दिए और एकांत वन में जाकर भजन करने लगे। किन्हीं आने जाने वाले लोगों ने आपको पहचान लिया और संतों ने भी आकर अनुरोध किया कि आश्रम में ही चलिए, वहीं रहकर हमें आनंदित कीजिए। उसी समय एक महाजन आया, उसने एक गाड़ी जिसमें बहुत सा अन्न धन भरा था आपको भेंट की, आप उसे लेकर चले। रास्ते में कई डाकू मिले और श्री पीपाजी ने सहर्ष उन्हें भरी भराई गाड़ी भेंट कर दी। ये गाड़ी लेकर चले। थोड़ी देर बाद जब वह कुछ दूर निकले, निकल गए, तब श्री पीपाजी को गांठ में बधी मुहरों का ध्यान आया। तब ये दौड़े उन्हें पुकार कर बोले, रुक जाओ, ये मुहरे और ले जाओ। मुहरे पाकर वे आश्चर्य में पड़ गए। डाकुओं ने पूछा, आप कौन हैं? आप कहाँ रहते हैं? तब आपने नाम पता बताया। सुनते ही वे चरणों में गिर पड़े और विनती करने लगे, गाड़ी हाँक कर आश्रम में लाए, शिष्य बनकर सन्मार्ग पर चलने लगे। इस प्रकार आपने उनके जीवन का सुधार किया।
तन पाँच ठौर जारी के, इसके लिए कथा दी हुई है। एक दिन श्री पीपा जी के पास गाँव से पाँच संतों के निमंत्रण आए। इन्होंने विचारा थोड़ी थोड़ी देर के लिए सभी संतों के यहाँ चला जाऊँगा। इतने में इनके आश्रम में ही कई संत पधारे। आप प्रसन्नतापूर्वक उनकी सेवा में लग गए। आदरपूर्वक जिन्होंने बुलाया है, वहाँ जाना चाहिए। इस विचार से आप पाँच शरीर धारण कर पाँच संतों के स्थान में गए। लिखा है, पाँच शरीर धारण करके पाँच संतों के स्थान में गए। ये शक्ति तो भगवान में होती है ना कि भगवान अन्य शरीर धारण कर सकते हैं, लेकिन ये इनमें संत में कैसे हो गई? संत के पास भी सभी शक्तियाँ होती हैं भगवान की, इसलिए। तो उन्होंने पाँच शरीर धारण किए और पाँचों स्थानों में पहुँचे। वहाँ आप दिन के बाद रात में भी उत्सव कीर्तन में सम्मिलित रहे और पाँचों गाँवों में आपने शरीर त्याग दिया और पाँचों गाँवों में आपका दाह संस्कार कर दिया गया। एक गाँव में आपकी दो शिष्या शिष्याएँ थी, वे समाचार देने को चली तो मार्ग में भी उन्हें दाह संस्कार के उत्सव दिखाई पड़े। सर्वत्र समाचार लाने वालों ने आश्रम में आकर देखा तो संत मंडली में बैठे श्री पीपा जी कीर्तन कर रहे हैं। तो जो पाँचों थे, पाँचों गाँव के लोग थे, शिष्य जो थे, वो आए शिष्य लोग और उन्होंने देखा कि पीपा जी अभी भी अपने आश्रम में कीर्तन कर रहे हैं। इस दिव्य चमत्कार को जानकर सभी लोगों को पूर्ण विश्वास हो गया कि ये सामान्य मनुष्य नहीं है, ये तो कोई दिव्य महापुरुष है। और आगे कथा पढ़ते हैं, लिखा है, कागज़ ले कोरो करियो। इसके लिए लिखा है, श्री पीपा जी के यहाँ एक बार एक संत मंडली आई। कई दिन तक श्री पीपा जी ने उनकी खूब सेवा की। चलते समय उन संतों ने कहा, हमें द्वारका जाना है, हमारे पास खर्चा नहीं है। तब आप एक महाजन के पास गए और रुक्का लिख कर इस शर्त पर रुपए ले आए कि तुम तगादा मत करना। तब मेरे पास रुपए होंगे, तब अपने हम, तब अपने आप हम ब्याज समेत दे देंगे। जब पैसे होंगे तब हम दे देंगे, ऐसा लिखवा लाए हो। कुछ दिनों के बाद ये अपने रुपए मांगने लगा। श्री पीपा जी ने उसे शर्त की याद दिलाई कि आपने मांगे नहीं, हम बिना मांगे ही दे देंगे। रुपये अभी नहीं हैं, उसे संतोष नहीं हुआ। उसने पंचायत में दावा कर दिया। पंच लोगों ने उन्हें बुलाया और कहा कि आप रुपये क्यों नहीं देते हैं? आपने कहा, सेठ जी वह कागज़ लावें, हिसाब बतावें, हम रुपया देने को तैयार हैं।
सेठ जी ने घर से लाकर कागज़ पंचों में पेश किया तो वह बिल्कुल कोरा था। पंचों ने सेठ को दंड दिया कि इसका जाति से बहिष्कार करो। इसने संत का अपमान किया। श्री पीपा जी ने कहा, इसे दंड ना दिया जाए। इससे हमने साधुओं को देने के निमित्त रुपए लिए थे, पर तय यही था कि ये मांगेंगे नहीं। इन्होंने रुपए मांग कर प्रतिज्ञा भंग की, अतः भगवत इच्छा से कागज़ कोरा हो गया। ये चमत्कार से प्रभावित होकर वही उपस्थित किसी दूसरे धनी धनी ने उसके रुपए चुका दिए। वह महाजन पछताया और श्री पापी जी और श्री पीपा जी की शरण में आया। अगली कथा है, भरियो घर त्यागी। बनियों को सो कह रहे हो, ये तो पढ़ लिया, और भरियो घर त्यागी, ये कथा पढ़ेंगे अब। संत सेवी श्री पीपा जी के आश्रम में कभी कभी तो अन्न धन का सर्वथा अभाव हो जाता था तो कभी कभी अन्न धन से भंडारा भर जाता था, परंतु आपको निष्किंचनता ही प्रिय थी, निष्किंचता भी प्रिय थी। तो इनको क्या प्रिय थी? निष्किंचनता। निष्किंचन होते हैं ना जो भक्त, मतलब जिनके पास अपने कहलाने लायक कुछ भी नहीं होता है, तो इनको वही प्रिय था। एक बार आपके आश्रम में बहुत सा अन्न धन तथा और भी विविध सामग्रियों का संग्रह हो गया तथा आदर सत्कार बहुत बढ़ गया। इससे ऊब कर आपने श्री सीता सहचरी से कहा, यहाँ विघ्न होने लगा, चलो अन्यत्र चलें, क्योंकि भजन में बाधा पड़ती है ना, और धन से भी भजन में बाधा पड़ती है। धन के दोष होते हैं कई, जैसा हम लोग इस भक्तमाल में पहले पढ़ भी चुके हैं कि उसको संभाल कर रखना होता है, चोर चोरी कर सकते हैं, और फिर दिमाग में भगवान नहीं आते हैं जो धन संग्रह करके रखता है, फिर धन ही दिमाग में आता है। इसलिए संत लोग जो होते हैं ना, वे धन से दूर रहते हैं। इसलिए उन्होंने कहा कि भजन में बाधा पड़ रही है यहाँ पे, हम लोग कहीं अन्यत्र चलते हैं। आप दोनों टोणे से चले तो चलते चलते अस्सी कोस दूर एक नगर में पहुँचे जहाँ बाजार था। आप जाकर वहाँ बैठ गए। किसी ने आकर आपको बहुत फटकारा और कई धक्के लगाए। आप दूसरी जगह जा बैठे। वहाँ के दुकानदार ने भी गालियाँ दी और आपको भगाया। तब आपने श्री सीता सहचरी से कहा, अब जाकर कुछ शांति हुई। आदर सम्मान एक रोग है, उसके बढ़ जाने पर यही उत्तम उपचार है। आगे कथा है, डारी हत्या हूँ उतारी के। इसके लिए लिखा है, किसी ने इनको बताया कि तुम आगे चले जाओ, वहाँ ठहरना। आप उठकर चल दिए। जाकर देखा तो उजाड़ दिखाई पड़ा। आपने झाड़ बुहार कर चौका लगाया। स्थिर चित्त बैठकर आनंद मग्न होकर नाम संकीर्तन करने लगे। उसकी ध्वनि चारों ओर फैल गई। उसे सुनकर सैकड़ों सेवक शिष्यों समेत एक महंत जी आए। उनके आने से सत्संग कीर्तन का आनंद और अधिक बढ़ गया। वहीं पर एक ब्राह्मण रहता था, उसने भी सत्संग कीर्तन का आनंद लिया। इसके बाद उसने दंडवत प्रणाम करके प्रार्थना की कि मुझसे अनजाने में गो हत्या हो गई थी, मैंने सभी तीर्थ कर लिए।
अनेक प्रकार के दान भी किए। फिर भी लोगों ने मुझे जाति में नहीं मिलाया, मेरा बहिष्कार करते हैं। भक्त और भगवान दोनों ही पतित पावन हैं, सो आप मुझे पवित्र कीजिए। श्री पीपा जी ने कहा, तुमने सत्संग कीर्तन में भाग लिया, अतः अब तुम पवित्र हो। ब्राह्मण अपने घर के सामान लाया, अनेक पकवान बने। उधर कीर्तन की धूम मची थी, सारा गाँव उमड़ कर आया और दर्शन करने लगा। पंगत में उस ब्राह्मण को परोसते देखकर लोगों ने श्री पीपा जी से कहा, इस ब्राह्मण को तो हत्या के अपराध से हमने अलग कर दिया है, आपने इसे कैसे मिला दिया? आपने कहा, ये संतों के बीच में सत्संग और कीर्तन करके शुद्ध हो गया। लोगों ने कहा, हम तो अब तब मानेंगे जब इसके हाथ से श्री हनुमान जी भोग आरोगे। श्री पीपा जी की आज्ञा से उसने हनुमान जी को भोग धरा, उसे हनुमान जी ने स्वीकार किया। प्रत्यक्ष प्रमाण देखकर सभी लोगों को संतों में और भगवान में दृढ़ विश्वास हो गया। राजा को ओसेर भई, इसके लिए कथा है। टोणे से श्री पीपा जी के चले जाने पर राजा सूर्य सेन मल को बड़ी चिंता हुई। बिना दर्शनों के बेचैन होकर उसने दूत भेजे। दूतों ने पत्र दिया, प्रार्थना की, आप अपनी अलौकिक शक्ति से तत्क्षण टोढ़े में आ गए। घुड़सवार दूत कई दिन बाद पहुँचे। संत को जू विभोदयी, इसके लिए कथा लिखी है। आपके आते ही टोढ़े में आनंद की लहर फैल गई। राजा प्रजा सभी दर्शनों के लिए दौड़ पड़े। राजा ने बहुत सा धन भेंट किया। इतने में ही एक संयोगी वैरागी ने आकर प्रार्थना की कि मेरी एक लड़की विवाह के योग्य है, मेरे पास एक कौड़ी भी नहीं है। श्री पीपा जी ने सहज संपूर्ण धन उठाकर उसे दे दिया। वह बहुत प्रसन्न हुआ। आप ऐसे उपकारी और त्यागी थे। लई चीठी मानी गए श्री रंग उदारी के। इसके लिए लिखा है, पूर्वत कवित 117 से 118 में दौसा जयपुर निवासी श्री रंग जी का चरित्र वर्णन किया जा चुका है। वह श्री अनंतानंद आचार्य जी के शिष्य एवं श्री पीपा जी के भतीजा चेला लगते थे। उनके मन में श्री पीपा जी के दर्शन की प्रबल अभिलाषा थी। इसके लिए उन्होंने बीसों पत्र श्री पीपा जी के पास भेजे थे, परंतु संयोगवश ये वहाँ नहीं पहुँच सके। तब श्री रंग जी ने अत्यंत दीनता में भरकर एक पत्र लिखकर अपने एक आदमी द्वारा आपके पास भेजा। पत्र पढ़कर और पत्रवाह के मुख से भी उनकी अति दैन्य पूर्ण प्रार्थना सुनकर श्री पीपा जी का हृदय भर आया, अतः उसकी प्रार्थना मानकर उनके यहाँ गए।
अब ये अंतिम कवित दिया हुआ है, लिखा है श्री रंग के चेत धरियो। इसके लिए कथा लिखी है। इसमें भी सूत्र जो है दिए हैं छोटे छोटे, उसके लिए अलग अलग कथा है। पहले पढ़ते हैं श्री रंग के चेत धरियो। पूर्वगत में आ चुका है कि गए श्री रंग उदारी के। जिस समय श्री पीपा जी श्री रंग जी के यहाँ पहुँचे, उस समय वह भगवान का मानसिक पूजन कर रहे थे। श्री पीपा जी उनकी पौर पर बैठ रहे हैं। श्री रंग जी मानसी में भगवान का श्रृंगार कर रहे थे। पहले मुकुट धारण कराकर तब फूलों की माला पहना रहे थे। वह किंचित छोटी होने से मुकुट में अटक रही थी। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे पहनाऊं। श्री पीपा जी का मानसी में प्रवेश था। मन से में, मन में प्रवेश था उनका। भगवान की मानसी सेवा में उनका प्रवेश था। अतः बाहर से ही कहे कि गांठ खोलकर धारण करा दीजिए। श्री रंग जी ने ऐसा ही किया। फिर तुरंत ही विस्मित होकर आंख खोलकर इधर उधर देखने लगे कि किसने इतनी गुप्त भगवान को प्रत्यक्ष देखकर मुझे उपाय बताया है। जब वहां कोई नहीं दिखाई पड़ा तो उत्सुकतावश बाहर आए। परम तेजो में दिव्य भव्य प्रसन्न मुख श्री पीपा जी को देखकर श्री रंगनाथ जी ने पूछा, आप कौन हैं जो चुपचाप यहाँ आकर बैठे हैं? आप कृपा करके अपना नाम बताइए। श्री पीपा जी ने मुस्कुरा कर कहा, संतों ने इस प्रकार कुछ पूछने की विधि नहीं है। संतों से इस प्रकार कुछ पूछने की विधि नहीं है। यदि आपको किसी साधु पुरुष से कुछ तत्व जिज्ञासा करनी हो तो श्री गीता जी में बताई हुई विधि का अनुसरण करना चाहिए। यथा ये गीता जी में विधि दी हुई है। अर्थात भली प्रकार दंडवत प्रणाम तथा सेवा और निष्कपट भाव से किए हुए प्रश्न द्वारा तत्व को जानने वाले ज्ञानी पुरुषों से उस ज्ञान को जानो। तब इस प्रकार भाव होगा, तब ज्ञानीजन तुम्हें उस ज्ञान का उपदेश करेंगे। ये सुनकर श्री रंग जी बड़े लज्जित हुए और समझ गए कि ये कोई परम ज्ञानवान सिद्ध पुरुष हैं। अतः गीतोक्त विधि से पुनः परिचय पूछे। जब पीपा जी ने अपना नाम ग्राम बताया तो सुनते ही वह इनके चरणों चरण कमलों में लोटपोट हो गए। आज इनका चिर संचित मनोरथ पूर्ण हो गया। इसके बाद वह हाथ जोड़कर बड़ी विनम्रता पूर्वक बोले, प्रभु, मेरा मन तो यह था कि जब आप आवेंगे तो मैं बाजे गाजे के साथ चलकर आपकी अगवानी करूंगा, परंतु आप तो बिना किसी पूर्व सूचना के एकदम द्वार पर ही आ गए। आप तो कृपा कर करके बाग में पधारे, मैं आपकी अगवानी करने चलूँगा। पीपा जी ने कहा, अरे भाई, अब तो हम घर पर आ ही गए, अब अगवानी की क्या जरूरत रह गई। उन्होंने कहा, फिर तो महाराज मेरी अभिलाषा अब पूर्ण ही रह जाएगी। अंत में उनके प्रेम से हार कर पीपा जी घर से एक कोस दूर बाग में जाकर विराजे। श्री रंग जी खूब बाजे बजवाते हुए, मुहरे जुटाते हुए, प्रेमोन्मत्त होकर नृत्य गान करते हुए पालकी लेकर इनको लेवाने चले। श्री पीपा जी ने कहा कि पालकी पर तो हमारे श्री सदगुरुदेव श्री स्वामी रामानंदाचार्य जी चलते हैं, भला मैं पालकी पर कैसे चल सकता हूँ? यदि आपका ऐसा ही भाव है तो श्री स्वामी जी की छवि को पालकी पर पधरा कर ले चलें, मैं पैदल चलूँगा। ऐसा ही हुआ। श्री पीपा जी उनके प्रेम को देखकर एक महीने तक उनके घर रहे। श्री पीपा जी के सत्संग से संपूर्ण देवसा गांव श्री रंग श्री राम रंग में रंग गया। पूरे गांव में भक्ति भाव छा गया। तो ये वाला कवित जो था, श्री रंग के चेत धरियो तिया ही भाव भरियो, उसके लिए हम पढ़ेंगे तिये ही भाव भरियो की कथा। लिखा है, आप जब आप द्यौसा में श्री रंग जी के यहाँ थे तब एक दिन एक सरोवर पर आप दोनों बैठे। उसी समय दो स्त्रियां कंडा बीनती हुई उधर ही आ रही आ निकली। देखकर श्री पीपा जी ने उन्हें अपने समीप बुलाया। श्री पीपा जी को श्री श्री रंग जी को श्री पीपा जी का यह कार्य अच्छा नहीं लगा। वे मन में सोचने लगे कि ये पराई स्त्रियों को क्यों बुलाते हैं, साधु को तो पर स्त्री का मुंह भी नहीं देखना चाहिए। सर्वज्ञ श्री पीपा जी ने उनका मनोभाव जानकर समझाया कि अपने किसी स्वार्थवश बुलाना, वार्तालाप करना अनुचित है, परंतु परमार्थ दान के लिए बुलाना अनुचित नहीं है। तब श्री रंग जी का समाधान हुआ। फिर आपने उन बाइयों से कहा कि इतना सुघर स्वरूप पाकर गोबर बिना अच्छा नहीं लगता है। ये शरीर तो भगवान को भजने योग्य है। तुम लोग कौड़ी गोबर के लिए चिंतामणि देव दुर्लभ मानव तन का दुरुपयोग कर रही हो। अपना तन मन भगवान को अर्पण करके क्यों नहीं अपने जीवन को धन्य बना लेती हो? अरे तब तुम सब तो भगवान के नित्य प्रेयसी गोपी हो, किसी लौकिक पति की पत्नी नहीं हो। अतः सब कुछ छोड़कर अतः सब कुछ छोड़कर उन श्री राधाकांत अतः सब कुछ छोड़कर उन श्री राधाकांत व्रजेंद्र नंदन श्री श्याम सुंदर के श्री चरण कमलों में अनुराग करो। श्री पीपा जी के मार्मिक उपदेश को श्रवण कर वे दोनों बाइयां जगत से विरक्त होकर श्री श्याम सुन श्री श्याम अनुरागिणी बन गई और घर छोड़कर श्री द्वारकापुरी में जा बसी। श्री रंग जी के यहाँ से विदा होकर श्री पीपा जी जब टोणों को आ रहे थे तो मार्ग में इन्हें एक रोता बिलखता ब्राह्मण दिखाई पड़ा। अब ये वाली कथा पढ़ेंगे जो लिखा है, ब्राह्मणों को शोक हरियो राजा पे पुजाए के। ब्राह्मणों को शोक हरे उसके लिए लिखा है, श्री रंग जी के यहाँ से विदा होकर श्री पीपा जी जब टोणों को आ रहे थे तो मार्ग में इन्हें एक रोता बिलखता ब्राह्मण दिखाई पड़ा। दुख का कारण पूछने पर ब्राह्मण ने बताया कि मेरी बेटी ब्याह योग्य हो गई है, पास में पैसा ही नहीं है, यजमान के यहाँ गया था वहाँ भी कुछ नहीं मिला, इसी चिंता से मैं व्याकुल हूँ। ब्राह्मण की बात सुनकर गोपी ब्राह्मण की बात सुनकर श्री पीपा जी को दया आ गई। तत्काल उनके पास जो कुछ था वह ब्राह्मण को देकर बोले कि यदि आप कुछ देर के लिए साधु वेश धारण कर सकें तो आपको और भी बहुत सा द्रव्य दिलवा सकता हूँ। ब्राह्मण देवता तैयार हो गए। श्री पीपा जी इन्हें उन्हें आश्रम पर लेवा लाए। उनका सिर मुड़वा कर बढ़िया अंचला पहनाए, द्वादश तिलक किए, गले में कंठी बांधी और ऊँचे तख्ते पर गद्दी लगाकर उनको बैठाया तथा उन्हें और स्वयं उनके समीप ही नीचे बैठ गए। टोड़े के राजा सूरसेन जब इनका दर्शन करने आए तो ऊँचे तख्त पर विराजमान नवीन महात्मा को देखकर पूछे कि ये कौन है? श्री पीपा जी ने कहा कि ये मेरे काका गुरु हैं, तुम्हारे भाग्य हैं जो इनका दर्शन कर लिया। ये सुनकर राजा को बड़ी श्रद्धा हुई और उसने बहुत सा धन भेंट किया। जब राजा चला गया तो श्री पीपा जी ने पंडित से हाथ जोड़कर कहा, महाराज, मुझे क्षमा करना, मैंने आपका मूड मुड़वाया है, इसको फिर रख लेना। अब जाइए, खूब आनंद से बेटी का ब्याह करिए। वेश का प्रताप देखकर ब्राह्मण देवता प्रभावित हुए। उन्होंने पुनः उस वैष्णवी वेश को दूर नहीं किया। उस, उसको जगत से वैराग्य हो गया। घर आकर आनंद फानंद में बेटी का ब्याह करके सब कुछ उसे सौंप कर स्वयं श्री पीपा जी के शिष्य हो गए। इस प्रकार वे अपने तो भव पार हुए ही उन्होंने अपनी अनेक पीढ़ियों को भी भव पार कर दिया। अब अन्य कथा जो है वह कौन सी है? चंदवा बुझाए दियो, तेली कोले बैल दियो। ये दो कथा हम लोग पढ़ेंगे। चंदवा बुझाए दियो, ये कथा है। एक दिन टोड़े में ही एकादशी की रात्रि को जागरण हो रहा था। खूब संतों का समुदाय एकत्रित होकर भावपूर्वक पदगान एवं नाम संकीर्तन में विभोर हो रहा था। इतने में ही श्री पीपा जी एका एक उठकर हाथों को ऊपर उठाकर मलने लगे। इनका ये कौतुक किसी की समझ में नहीं आया। राजा सूर्यसेन ने बड़ी विनम्रता पूर्वक पूछा, तब आपने बताया कि श्री द्वारकापुरी में कीर्तन हो रहा है। मशालची की तनिक असावधानी से उसका हाथ ऊपर उठ गया। मशाल चंदोवे से जा लगी, अतः चंदोवे में आग लग गई थी। मैंने अत्यंत शीघ्रतापूर्वक उसे ही बुझाया है। ये सुनकर राजा को अत्यंत आश्चर्य हुआ। उसने वास्तविकता का पता लगाने के लिए तुरंत ही अपना एक खास आदमी द्वारका भेजा। उस समय आदमी ने जाकर देखा तो चंदोवे में थेगरी लग रही थी। पूछने पर सब लोगों ने कहा कि यदि श्री पीपा जी नहीं रहे होते तो आज न जाने कौन सा अनर्थ हो जाता। उन्होंने आग बुझाकर सबको सबको बचा लिया। आँखों से देखकर तथा लोगों के मुख से सुनकर राज कर्मचारी ने आकर राजा से सब वृतांत कर कहा। उस दिन से राजा की श्री पीपा जी में और अधिक श्रद्धा हो गई। भला संतों की अनंत महिमा को कौन जान सकता है। दूसरी कथा है तेली कोले बैल दियो। श्री पीपा जी सरोवर पर स्नान करने गए थे। उसी समय एक ब्राह्मण आकर रोकर कहने लगा कि मेरा एक बैल मर गया है, उसके बिना मेरी सारी खेती नष्ट हो रही है, अतः कृपा करके मेरे लिए एक बैल की व्यवस्था कर दीजिए। आप मुझे समझा रहे थे कि मेरे पास बैल कहाँ है जो आपको दूं, और इस समय संयोग से द्रव्य भी नहीं है जिससे बैल खरीद खरीदवा दूं। ब्राह्मण गिड़गिड़ा रहा था। इतने में एक तेली का लड़का अपने बैल को जल पिलाने के लिए लाया। श्री पीपा जी ने उसके हाथ से बैल लेकर ब्राह्मण को पकड़ा दिया। ये वाली कथा यहीं पे समाप्त होती है। आगे जो दी हुई है दियो पुनि घर मांझ भयो सुख आए के। दियो पुनि घर मांझ के लिए लिखा है, तेली का लड़का रोता हुआ घर जाकर अपने पिता से सब बात बताई। उसके पिता ने राजा सूर्यसेन के पास जाकर फरियाद किया। राजा ने कहा, तू उनके पास जाकर विनय कर, वे बड़े दयालु हैं, तुम्हारा सब दुख द्वंद दूर कर देंगे। तेली ने जाकर श्री पीपा जी से कहा, महाराज, आपने हमारा बैल ब्राह्मण को क्यों दे दिया? श्री पीपा जी ने उसे उपदेश देने लगे कि भैया, दान पुण्य की बड़ी महिमा है, फिर उसमें भी ब्राह्मण को मैंने दिया है। ब्राह्मण का खाया हुआ व्यर्थ नहीं जाता है, ब्राह्मण भगवत स्वरूप होते हैं, अतः तुम्हें इसके लिए सोच नहीं करना चाहिए। तेली ने झुंझला कर कहा, आपको अगर दान करना था तो अपना बैल देते, पास नहीं था तो खरीद कर देते, भला दूसरे की वस्तु का दान कैसे आदि। श्री पीपा जी तेली की बात सुनते रहे और हँसते रहे, परंतु जब बात बढ़ने लगी तो आपने कहा, अरे यहाँ क्यों झगड़ रहे हो? पहले घर जाकर देखो तो तुम्हारा बैल तो तुम्हारे घर पर बंधा है, व्यर्थ में हमसे तकरार कर रहे हो। तेली ने घर जाकर देखा तो सचमुच उसका बैल उसके खूंटे में बंधा था। अब तेली की आँखें खुली। श्री पीपा जी की प्रत्यक्ष महिमा देखकर उसने आकर चरणों में पड़कर बार बार क्षमा मांगी और शिष्य बन गया। बड़ोई अकाल पर्यो, जीव दुख दूरी कर्यो, पर्यो भूमि गर्भ दान पायो दे लुटाए के। अति विस्तार लियो, कियो है विचार है सुने एक बार फेरी, भूले नहीं गाय के। इसके लिए कथा लिखी है, बड़ोई अकाल पर्यो। एक बार उस देश में बड़ा भारी दुर्भिक्ष पड़ा, प्रजा में हाहाकार मच गया। राजा सूर्यसेन किंकितर्व विमूढ़ हो गए कि इस भीषण संकट से प्रजा को कैसे बचाया जाए। अंत में उन्होंने अपने परम समर्थ श्री सदगुरु श्री पीपा जी की शरण ली। परम दयालु श्री पीपा जी ने राजा को आश्वासन दिया और पूरे अकाल भर सबको अन्न वस्त्र देकर रक्षा की। अपनी दिव्य दृष्टि से पृथ्वी में गड़े धनों को देखकर देखकर उन्हें निकालकर प्रजा के हित में मुक्त हस्त से लुटाया। इस प्रकार अब आपके अनंत चरित्र हैं। श्री भक्तमाल जी के टीकाकार श्री पियादास जी कहते हैं कि आपका चरित्र वर्णन करने में पहले ही अति विस्तार हो गया है। ये विचार कर मैंने अंत के चरित्रों को अति प्रसिद्ध जानकर संक्षेप में ही वर्णन किया है। आपका चरित्र इतना मनोहर एवं प्रेरणाप्रद है कि एक बार सुन लेने पर कभी भूलेगा नहीं, फिर तो आपका ही चरित्र कहता और सुनता रहेगा। पीपा जी का चरित्र जितना इसमें दिया था उतना ही पे समाप्त होता है। अगली वीडियो में हम लोग श्री धन्ना जी का चरित्र पढ़ेंगे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।